Hello students, good evening to all of you. आप सभी का the bio and civil junctions पर मैं आमिर सिद्दीकी हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। कैसे हैं दोस्त आप लोग? उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपना रिवीजन का कार्य बेहतर तरीके से कर लिए होंगे। और ये जो आपको दो दिन का गैप मिला, सैटरडे का, संडे का, प्लस पूरे दिन मंडे का, उम्मीद करते हैं कि जितने लोग नए क्लास से जुड़े हैं उन सभी लोगों ने अपनी बेहतरीन तरीके से कम से कम दो वीडियो, दो क्लासेस को बेहतरीन तरीके से कंप्लीट कर लिया होगा। और जो लोग रिवीजन वाले हैं, exam oriented day by day वाले, उनका रिवीजन का कार्य भी बेहतरीन तरीके से हो गया होगा। और सभी लोग जो हमारे ओल्ड गोल्ड और माइंड मैप बैच के लोग हैं, उन सभी लोगों ने अपना कोई ना कोई बेहतरीन रिवीजन का कार्य कंप्लीट किए होंगे। आप सभी लोगों से हमें पूरी उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने बेहतरीन तरीके से अपना रिवीजन का कार्य किया होगा। आपके रिवीजन के माध्यम से जो आपकी प्रिपरेशन चल रही है वो आपको काफी बेहतर पोजीशन पर ला सकती है। इसी तरीके से आप सभी लोग अपने रिवीजन का कार्य करते रहें और अपनी चीजों को बेहतर करते रहें। दोस्तों, आप जानते हो कि मंडे टू फ्राइडे हम सभी लोग बेहतरीन तरीके से क्लास करते हैं और सैटरडे और संडे प्रैक्टिस सेशन के माध्यम से रिवीजन का कार्य करते हैं। और कल संडे होने के नाते आपको पता है, बकरा ईद होने के नाते कल हमने आपकी शाम की क्लास नहीं ली थी, लेकिन आज बकरा ईद होने के बावजूद भी हम आपकी क्लास में प्रेजेंट हैं, सिर्फ इसलिए कि आपका कहीं से किसी तरीके से नुकसान ना होने पाए। आप सभी लोग अपनी बेहतरीन तरीके से तैयारी करते रहें और कल से जैसे हमारी रूटीन की क्लास चलती है, मॉर्निंग में नौ बज के पैंतालीस मिनट पर लोअर बॉटनी, ग्यारह बज के दस मिनट पर प्लांट फिजियोलॉजी और पांच बज के चालीस मिनट पर आपकी नॉन कार्डेट, सात बज के दस मिनट पर आपकी प्लांट एम्ब्रियोलॉजी और साढ़े आठ बजे आपकी बायोमोलिक्यूल्स की क्लास कल से आपको रेगुलर वे में मिलेगी। लेकिन आप में से जो लोग अभी भी अपने रिवीजन को, रिवीजन के कार्य को बेहतर तरीके से नहीं कर रहे हैं, वो सभी लोग रिवीजन के कार्य को बेहतरीन तरीके से करते रहें। दोस्तों, बेहद जरूरी है कि आप अपनी पढ़ाई के साथ रिवीजन का कार्य करें। जैसा कि आज आपने थंबनेल में देखा है कि आज हम लोग रिवीजन का कार्य करेंगे PLATYHELMINTHES, जो कि हमारा टॉपिक चल रहा है हमारे एग्जाम ओरिएंटेड बैच में, उसका हम लोग एक प्रैक्टिस सेशन देखेंगे, एमसीक्यूज के फॉर्म में क्वेश्चन को देखेंगे। उसके बाद हम सभी लोग एंजाइम से संबंधित, जो कि हम लोगों ने बायोमोलिक्यूल्स में पढ़ना शुरू किया है, उससे संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। एक बार आप सभी लोग थंब अप करके बताने की कोशिश करें, आप सभी लोग रेडी हैं तो हम शुरू करते हैं अपनी क्लास को और कंटिन्यू करते हैं प्रश्नों की श्रृंखला को। जी दोस्तों, सभी को गुड इवनिंग, सभी को प्रणाम। जी जे आर यादव जी, आरती राजपूत जी, जी बीपी सिंह जी, अनूप सिंह जी, ममता यादव जी, जी, अभिषेक गिरी जी, लोकेश जी, त्रिशा यादव जी, अंकिता मौर्य जी और जो है सोनी निषाद जी, सोनी मौर्य जी, अंकित मौर्य जी, सभी लोगों का स्वागत है। ऋचा सक्सेना जी, सुचिता पांडे जी, अस्मा अली जी, निधि शुक्ला जी, निधि यादव जी, श्वेता जी, मधु जी, पूनम जी, सभी लोगों का स्वागत है। और हम लोग शुरू करते हैं अपनी क्लास की श्रृंखला को। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमने TGT, PGT, LT biology का एक नया बैच लॉन्च किया है आपके नोटिफिकेशन के बाद। जब आपका नोटिफिकेशन आया तो उसके बाद हमने एक क्लास शुरू की जिसका नाम है एग्जाम ओरिएंटेड बैच। और इस एग्जाम ओरिएंटेड बैच में आपके नहीं बल्कि आयोग के डिमांड के अकॉर्डिंग, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, सितंबर अक्टूबर में एग्जाम होने के चांस हैं, तो इसके आधार पर आपके पास समय बहुत कम है, जिसके लिए हमने आपके कोई क्रैश कोर्स की लॉन्चिंग नहीं की, बल्कि हमने आपके डिटेल कोर्स में क्लासेस की संख्या को बढ़ा दिया। जैसे कि आप जानते हो, जब दो क्लासेस होती थी तो आपका बैच आठ से दस महीने में खत्म होता था, लेकिन हमने आपकी पांच क्लासेस कर दिया है, सिर्फ इसलिए कि अगर मैं पांच क्लासेस लेता रहूंगा तो आप सभी लोग उसका बेहतरीन तरीके से रिवीजन का कार्य करते रहेंगे। पहली क्लास आपकी नौ बज के पैंतालीस मिनट पर लोअर बॉटनी की होती है, दूसरी क्लास ग्यारह बज के दस मिनट पर प्लांट फिजियोलॉजी की होती है, तीसरी क्लास पांच बज के चालीस मिनट पर आपकी नॉन कॉर्डेट की होती है, जिसमें हम सभी लोग PLATYHELMINTHES पढ़ रहे हैं। तीस चौथी क्लास आपकी सात बज के दस मिनट पर होती है, जिसमें हम लोग प्लांट एम्ब्रियोलॉजी पढ़ रहे हैं, और पांचवी क्लास साढ़े आठ बजे होती है, जिसमें हम सभी लोग बायोमोलिक्यूल्स पढ़ रहे हैं। तो आज हम लोग बायोमोलिक्यूल्स के प्रश्न को और नॉन कॉर्डेट में PLATYHELMINTHES प्रश्न को देखेंगे। आप में से जो लोग अभी तक किसी कारणवश क्लास से नहीं जुड़ पाए हैं, वो सभी लोग क्लास से जुड़ने के लिए, आप में से जो भी इंटरेस्टेड हैं, जिनको लगता है कि इस बार मेहनत करके हम TGT को क्रैक कर सकते हैं, वो सभी लोग बैच से जुड़ने के लिए 8756703588 पर join TGT, PGT, LT biology लिखकर भेजें और अपनी क्लास से शीघ्र जुड़ने की कोशिश करें। आपको जैसा कि पता है, exam oriented fresh new batch में हमने मास्टर प्लान बनाया है हंड्रेड डेज का, और उस मास्टर प्लान के अकॉर्डिंग जो हमारे सिलेबस में स्टैंड करते हैं वो लोअर बॉटनी है, एनिमल फिजियोलॉजी है, टैक्सोनॉमी है, बायोटेक्नोलॉजी है, इवोल्यूशन है, कॉर्डेटा है, एम्ब्रियोलॉजी है, प्लांट एम्ब्रियोलॉजी और ह्यूमन एम्ब्रियोलॉजी, उसके साथ साथ स्नेक एंड फिश माइग्रेशन है, नॉन कॉर्डेट है, प्लांट फिजियोलॉजी है और इकोनॉमिक बॉटनी है। इसके अलावा पिन पॉइंट सीजन थर्ड हमने आपके लिए शुरू किया है, जो आपकी क्लासेस में लगातार पहुंच रहा है। इसके अलावा जो लोग PGT स्पेशल हैं, जो केवल PGT का एग्जाम देना चाहते हैं, उन सभी के लिए हमने PGT स्पेशल क्लासेस लॉन्च की है। और PGT स्पेशल क्लासेस हमारी हर सैटरडे को होती है, जो कि लगभग एक से डेढ़ घंटे की होती है, जिसमें हम सभी लोग एनिमल बिहेवियर को पढ़ रहे हैं। इसके बाद हम आपको बायोस्टैटिक्स को पढ़ाएंगे, उसके बाद हम आपको वाइल्ड लाइफ के बारे में पढ़ाएंगे, उसके बाद हम आपको सॉइल के बारे में पढ़ाएंगे। इस तरीके से अगर दो सैटरडे और क्लास लेंगे तो आपका एनिमल बिहेवियर फिनिश हो जाएगा। फिर हम लोग बायोस्टैटिस्टिक्स पर चर्चा करेंगे, फिर वाइल्ड लाइफ पर, फिर हम लोग सॉइल पर, और जो भी PGT के अलग से सेक्शन हैं उन सभी पर हम लोग चर्चा करेंगे और अपनी चीजों को बेहतर बनाएंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं प्रश्नों की श्रृंखला को और देखते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपने स्क्रीन पर। पहला question, solenocytes and nephridia are respectively found in. ये सोलेनोसाइट और और आपको बताना है कि नेफ्रीडिया ये रिस्पेक्टिवली किसमें पाए जाते हैं। आपको पता है कि आपने पढ़ा है सोलेनोसाइट को प्रोटोनेफ्रीडिया कहते हैं, इसी सोलेनोसाइट्स को फ्लेम सेल्स कहते हैं। और उम्मीद करता हूं कि आप में से लगभग सभी लोगों के जवाब बिल्कुल करेक्ट आएंगे कि ये किसमें पाए जाते हैं। तो जैसा आपने देखा सोलेनोसाइट्स ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन होते हैं जो PLATYHELMINTHES में पाए जाते हैं। <clears throat> उसके बाद नेफ्रीडिया पूछ रहा है तो आप सभी को आंसर आना चाहिए कि ये एनिलिडा में पाए जाते हैं। तो अगर प्रोटोनेफ्रीडिया पूछता तो आप सभी लोगों का आंसर PLATYHELMINTHES ही होता, क्योंकि protonephridia, solenocytes, flame cells, these are the names of the excretory organ of PLATYHELMINTHES. ये सभी नाम PLATYHELMINTHES के एक्सक्रीटरी ऑर्गन के होते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको यहां तक की बातें क्लियर, इसका सही आंसर हो जाएगा PLATYHELMINTHES। और आप में से जितने लोगों ने सही आंसर किया है वेरी गुड, अच्छे, बहुत अच्छे। दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, which of the following is a free living flat worm. इसमें से कौन सा है जो फ्री लिविंग फ्लैट वॉर्म के नाम से जाना जाता है? इसमें से कौन सा है जो फ्री लिविंग फ्लैट वॉर्म के नाम से जाना जाता है? उम्मीद करते हैं कि आप सभी का आंसर आएगा। आपने इसका भी नाम सुना हो, सुना है, ये है प्लानेरिया, ये है टीनिया सोलियम और इसकी एक स्पीसीज होती है टीनिया सेजिनाटा। एक है फैसियोला हिपैटिका, एक है फेरिटुमा पास्थुमा। आप जानते हैं ये एनिलिडा से बिलोंग करती है। किससे? एनिलिडा से बिलोंग करती है। इसे फार्मर ऑफ, इसे फ्रेंड ऑफ फार्मर के नाम से जानते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा है फ्री लिविंग, कौन सा फ्री लिविंग होता है? तो टीनिया सोलियम, ये आप बताएंगे इंडो पैरासाइट होता है। फैसियोला हिपैटिका आप बताएंगे ये आप किसमें बिलोंग करता है? तो आप बताएँगे ट्रीमेटोडा को बिलोंग करता है और ये ये भी पैरासाइट होता है, इक्टोपैरासाइट इंडोपैरासाइट दोनों होता है और ये इंडोपैरासाइट होता है। फ्री लिविंग के फॉर्म में प्लानेरिया पाया जाता है और प्लानेरिया मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। जी, सबसे ज़्यादा रीजनरेशन पावर होती है। जी बिल्कुल रंजू यादव जी बिल्कुल क्लियर है कि सबसे ज़्यादा इसमें क्या होती है, सबसे ज़्यादा रीजनरेशन पावर होती है। प्लानेरिया के अलावा एक नाम आपको और लिखाया था, डूजेसिया। डूजेसिया ये भी फ्री लिविंग में होता है और टर्बेलेरिया को बिलोंग करते हैं। ये दोनों टर्बेलेरिया को बिलोंग करते हैं, क्लास टर्बिलेरिया को बिलोंग करते हैं, जबकि आपका टिनिया सोलियम ये सिस्टोडा क्लास को बिलोंग करता है, सिस्टोडा क्लास को बिलोंग करता है, जबकि आपका फैसियोला हिपैटिका ये ट्रीमेटोडा को बिलोंग करता है। तो उम्मीद करते हैं कि यहाँ से भी बातें आपकी क्लियर होंगी। और ये डुजेसिया और planaria these are belongs these belongs to Turbellaria, ये टर्बिलेरिया को बिलोंग करते हैं। याद रखना, क्लास भी याद रखना, ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। In which of the following organism self fertilization is seen, इसमें से कौन सा ऑर्गेनिज्म है जिसमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है? फिश में, राउंड वार्म में, अर्थवार्म में, लिवर फ्लूक में। आप सभी के सामने ऑप्शन है और फटाफट आंसर करने की कोशिश करिएगा, इसमें से किसमें देखने को मिलता है। जी सभी लोगों के लगभग लगभग सही आंसर आ रहे हैं। जी वेरी गुड, एक्सीलेंट, सभी लोगों के लगभग लगभग सही आंसर आ रहे हैं। In which of the following organism, इसमें से कौन से ऑर्गेनिज्म में, कौन से ऑर्गेनिज्म में सेल्फ फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है? आप सभी का आंसर आ रहा होगा लिवर फ्लूक, जिसे हम लोग फैसियोला हिपैटिका के नाम से जानते हैं, इसका आंसर करेक्ट है। फैसियोला हिपैटिका जिसे हम लोग लिवर फ्लूक के नाम से जानते हैं, these are the right answer. ये है जिसमें कैसा फर्टिलाइजेशन पाया जाता है, आप बताएँगे सेल्फ फर्टिलाइजेशन पाया जाता है। Next question, which one of the following kinds of animals are triploblastic, इसमें से कौन सा एनिमल है जो ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है? उम्मीद करता हूँ कि आप सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहा होगा। कोरल्स हैं, स्पंजेस हैं, टीनोफोर्स हैं या फ्लैट वॉर्म्स हैं। आप सभी के आंसर आ रहे होंगे। इसमें से कौन सा ट्रिप्लोब्लास्टिक है? जी हमारे एग्जाम ओरिएंटेड लोग और माइंड मैप के बैच के लोग एक क्वेश्चन से कैसा फील कर रहे हैं और ओल्ड इज गोल्ड तो बेहतर फील कर रहे होंगे, I know very well. और सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करता हूँ कि सभी लोग अच्छा फील कर रहे हैं। उम्मीद करता हूँ कि सभी लोग अच्छा फील कर रहे हैं, सभी लोग अच्छा फील कर रहे हैं। जी दोस्तों बताने की कोशिश करिएगा और सभी का आंसर आ रहा होगा sir flat worm is the right answer, flat worm is the right answer. Next question, question number five, Cestoda are distinguished from other flatworm by the absence of, आपको बताना है कि सिस्टोडा में किस कौन सी चीज एब्सेंट होती है। और उम्मीद करता हूं कि बेहतरीन तरीके से आप लोग आंसर करेंगे। आई होप सो कि आप सभी का बेहतरीन तरीके से आंसर आएगा। Five number question most important. जी देखिए, अंकिता ने तो, अंकिता मौर्य जी ने, प्रतिभा गंगवार जी ने, ऋचा सक्सेना जी ने, लगभग दिव्या जी ने भी, ये लोग वो लोग हैं जो आंसर देते हैं तो आंसर को टाइप कर देते हैं। बहुत अच्छे, वेरी गुड, एक्सीलेंट। और लगभग सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है। डाइजेस्टिव सिस्टम एब्सेंट होता है। हमने आपसे बताया था ना कि चार चार छह छह पॉइंट सबका याद रखना, ये एग्जाम में आते हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि अभी हम जो क्वेश्चन आपको करा रहे हैं ये हमारे एनसीईआरटी बेस्ड प्रश्न है। अभी हम आपको TGT का प्रश्न दिखाएंगे तो ऐसे आप उड़ा देंगे, टाइम नहीं लगेगा। बस आप अपनी तैयारी इस लेवल का करिए कि आप एग्जामिनेशन में जब जाएं तो सच में एग्जामिनेशन का पेपर आपको आसान लगे, बेहतरीन लगे, आप उसे बहुत अच्छे से डील कर सकें। Which one of the following is an example of PLATYHELMINTHES? इसमें से PLATYHELMINTHES का एग्जाम्पल कौन है? आप बताएंगे सर सिस्टोसोमा, जिसे हम लोग ब्लड फ्लूक के नाम से जानते हैं, यह भी ट्रीमेटोडा को बिलोंग करता है। किसको बिलोंग करता है? ट्रीमेटोडा को बिलोंग करता है। आपके कॉन्सेप्ट तो इतनी बेहतरीन तरीके से क्लियर हैं कि आप क्लास को घुस करके भी बता सकते हैं कि ये किसको बिलोंग करता है। जी बहुत अच्छे, इसे ब्लड फ्लूक के नाम से जानते हैं। और ये सिस्टोसोमा किसको बिलोंग करता है? तो आप बताएंगे ट्रीमेटोडा को बिलोंग करता है। Fasciola hepatica is, Fasciola hepatica क्या होता है? हर्माफ्रोडाइट होता है, सेल्फ फर्टिलाइजिंग होता है, हर्माफ्रोडाइट होता है, क्रॉस फर्टिलाइजिंग होता है, यूनिसेक्सुअल होता है, या बोथ ए एंड बी। और उम्मीद करता हूं कि आपका सबका बेहतरीन आंसर आ रहा होगा कि ये कैसा होता है। फैसियोला हिपैटिका बताने की कोशिश करिएगा दोस्तों, फैसियोला हिपैटिका कैसा होता है। जी लगभग सभी लोगों के आंसर आ रहे हैं, ए और डी पर जाके टिक रहे हैं, ए और डी पर आंसर जाके टिक रहे हैं। कोई कोई कह रहा है सर ए हो जाएगा, कोई कोई बता रहा है सर डी हो जाएगा। जी आप सभी लोग कंफर्म करें कि इसका सही क्या होगा। आप सभी के आंसर आ रहे हैं, लेकिन दो तरीके से आ रहे हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों के बेहतरीन से आंसर दिखें, आप सभी लोगों के बेहतरीन से आंसर दिखें। जी लगभग लगभग सभी लोगों के आंसर आ रहे हैं और सभी लोग बताने की कोशिश करेंगे कि इसका आंसर कौन सा सही है। तो ये हर्मोफ्रोडाइट होता है दोस्तों, ये तो बिल्कुल सही है, सेल्फ फर्टिलाइजेशन भी करता है और क्रॉस फर्टिलाइजिंग भी होता है। इस हिसाब से आप कह सकते हैं कि सेल्फ फर्टिलाइजेशन भी इसमें पाया जाता है और इसमें क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी पाया जाता है। इस आधार पर आपका आंसर डी सही होगा। जब सिचुएशन ठीक होती है तो ये सेल्फ फर्टिलाइजेशन कर लेता है, लेकिन जब सिचुएशन नहीं होती तो इसमें क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी होता है। इसलिए दोनों सिचुएशन में आप इसका आंसर डी टिक करेंगे। अगर आपको यहां पर क्रॉस फर्टिलाइजेशन न दिया होता, जी सोनी निषाद जी, जी बिल्कुल, सीमा वर्मा जी, जी हर्माफ्रोडाइट होता है और इसमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन होता है और क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी इनफेवरेबल या अनफेवरेबल कंडीशन में होता है। जी जी बिल्कुल, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? D is the correct answer. Which of the following animals does not have a body composed of many segment? इसमें से कौन सा एनिमल है जिसके बॉडी में कई सेगमेंट नहीं होते? इसमें से कौन सा है जिसके बॉडी में कई segment composed of? Which of the following animals does not have a body composed of many segments? इसकी किसमें बॉडी में मेनी सेगमेंट्स नहीं होते हैं? और उम्मीद करता हूं कि आप सभी के आंसर आ रहे हैं। फ्लैट वॉर्म की बॉडी में मेनी सेगमेंट नहीं होते हैं। फ्लैट वॉर्म की बॉडी में मेनी सेगमेंट नहीं होते। ग्रास हॉपर, अर्थवॉर्म, लोबस्टर, तो आप बताएंगे इन सब की बॉडी में होते हैं लेकिन इनकी बॉडी में नहीं होते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि यह भी आंसर आपका करेक्ट होगा। Cysticercus is the larva of, cysticercus is the larva of, आपने पढ़ा है मेटासर्केरिया, सर्केरिया, जी आपने पढ़ा है metacercaria, cercaria, miracidium, redia, cysticercus, ये सब किसके लार्वा हैं? जब हम स्पेशली बात करते हैं टीनिया सोलियम की, तो टीनिया सोलियम में या टेप वॉर्म में हमें ये लार्वा देखने को मिलता है। टेप वॉर्म में हमें ये लार्वा देखने को मिलता है। और जब सिस्टी सर्कस तो आपका आंसर आएगा Taenia solium, no other answer. जी उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। सिस्टी सर्कस लार्वा टीनिया सोलियम में पाया जाता है। Planaria, liver fluke and Taenia solium are, planaria, liver fluke and Taenia solium are all segmented, all found in the gut, all have coelom, all are flat worms. बताने की कोशिश करिएगा दोस्तों, उम्मीद करता हूं सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट आएगा कि ये सभी क्या हैं, ये सभी फ्लैट वॉर्म्स हैं। क्या है दोस्तों? ये सभी फ्लैट वॉर्म्स हैं और लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा है this is the flat worm. Ji very good, excellent.
अच्छे, बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। दस क्वेश्चन तक आप लोगों ने कैसा फील किया? उम्मीद करते हैं कि रिवीजन के बाद और एग्जाम ओरिएंटेड के लोग, माइंड मैप के लोग और अदर्स, ओल्ड इज गोल्ड, सभी लोगों ने दस क्वेश्चन में बेहतरीन तरीके से ऑप्शन टिक किया होगा। केवल एक क्वेश्चन में कुछ लोगों से डाउट हुआ होगा और इसी तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व करते रहेंगे और अपनी चीजों को बेहतर बनाते रहेंगे। आइए दोस्तों आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। All flat worms differ from all round worms. जितने फ्लैट वॉर्म होते हैं वो डिफर करते हैं राउंड वॉर्म से। जब फ्लैट वॉर्म का नाम आए तो PLATYHELMINTHES को याद किया करिए और जब राउंड वॉर्म का नाम आए तो एस, एस के हेलमिन्थीस को याद किया करिए। इन हैविंग, तो इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है? ट्रिप्लोब्लास्टिक बॉडी होती है दोनों में, सॉलिड मेसोडर्म होता है दोनों में, बाइलैटरल सिमेट्री पाई जाती है दोनों में, metamorphosis in the life history, metamorphosis देखी जाती है लाइफ हिस्ट्री में। आप बताएँगे all flat worm differ from all round worm due to solid mesoderm. इसमें सॉलिड मेसोडर्म पाई जाती है, इसी से ये डिफरेंशिएट होता है किससे? राउंड वॉर्म से। राउंड वॉर्म को और फ्लैट वॉर्म को किससे डिफरेंशिएट किया जाता है? सॉलिड मेसोडर्म से डिफरेंशिएट किया जाता है। याद रखिएगा कि सॉलिड मेसोडर्म एक ऐसा कैरेक्टर है जिससे इनको डिफरेंशिएट किया जाता है। Next question, which stage in the life cycle of Taenia solium insects the intermediate host is? कह रहे हैं कि which stage in the life cycle of Taenia solium insects the intermediate host is, इसमें से इंटरमीडिएट होस्ट कौन सा होता है? Hexacanth larva, oncosphere larva, cysticercus larva, miracidium larva. उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आ रहा होगा कि इसका कौन सा आंसर होगा। दोस्तों जब आपसे पूछा जाए कि which stage in the life cycle, इस लाइफ साइकिल के कौन से स्टेज में टीनिया सोलियम की, टीनिया सोलियम की लाइफ साइकिल की कौन से स्टेज में इंसेक्ट्स द इंटरमीडिएट होस्ट, कौन होता है इंटरमीडिएट होस्ट? तो oncosphere is the right answer. तो कौन होता है इसका जो इंपॉर्टेंट करेक्टर है? तो आप सभी का आंसर आ रहा होगा जी, क्लियर। उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होंगी। बताने की कोशिश करिएगा, oncosphere is the right answer. जी बहुत अच्छे, वेरी गुड, एक्सीलेंट। लगभग सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहा है, oncosphere is the right answer. और सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा, उम्मीद करते हैं सभी लोगों का बेहतरीन आंसर है जी, very good, excellent. Next question पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपकी स्क्रीन पर। Flame cells are excretory organ of, hello.
जी, उम्मीद करते हैं सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहा होगा। Flame cells are excretory organ of, flame cells किसका एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है? तो आप सभी लोगों को पता है ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है PLATYHELMINTHES का। इसको सोलोनेसाइट्स के नाम से जानते हैं, इसे हम लोग प्रोटोनेफ्रीडिया के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 आपकी स्क्रीन पर। Laurer's canal is found in, important question, Laurer's canal is found in, ये लॉरर्स कैनाल किसमें पाई जाती है? और उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। लॉरल कैनाल्स किसमें पाई जाती है? टेल मी फास्ट, सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा कि ये लॉरल कैनाल्स किसमें पाई जाती है। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। लॉरर कैनाल्स क्या होती है? ये टेम्पोररी वेजाइनल कैनाल होती है। What is this? This is temporary vaginal canal. ये क्या होती है? ये टेम्पोररी वेजाइनल कैनाल होती है। ये टेम्पोररी वेजाइनल कैनाल होती है। ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन इसका फॉर्मेशन होता है। इसका फॉर्मेशन किसमें होता है तो आप बताएँगे। लॉरर कैनाल, सबसे पहले कभी क्वेश्चन पूछ सकता है कि लॉरर कैनाल्स क्या होती है। जब आपसे पूछा जाए कि लॉरर कैनाल्स क्या होती है, आपका आंसर आएगा सर ये टेम्पोररी वेजाइनल कैनाल होती है। इसका फॉर्मेशन कब होता है? इसका फॉर्मेशन ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन होता है। कब होता है? ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन इसका फॉर्मेशन होता है। और ये किसमें बनता है? ये फैसियोला हिपैटिका में बनता है। लॉरर कैनाल्स का फॉर्मेशन किसमें होता है? ये फैसियोला हिपैटिका में बनता है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जी, ये टेम्पोररी, ये टेम्पोररी जी टेम्पोररी वेजाइनल कैनाल होती है जो कॉपुलेशन आर्गन होती है, और इसका फॉर्मेशन ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन होता है। किसमें होता है? फैसियोला हिपैटिका में होता है। उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का यहां तक का point clear. Turbellarians are free living, turbellarians जो होते हैं, टर्बिलेरियंस जो होते हैं ये फ्री लिविंग होते हैं। फ्री लिविंग क्या होते हैं? फ्री लिविंग निमेटोड्स होते हैं, फ्री लिविंग एनिलिड्स होते हैं, या फ्री लिविंग ट्रीमेटोड्स होते हैं, या फ्री लिविंग फ्लैटवॉर्म्स होते हैं। ये क्या होते हैं? उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आएगा कि ये क्या होते हैं, और लगभग सभी लोग आंसर कर रहे हैं जी।
लगभग सभी लोग आंसर कर रहे हैं और करेक्ट आंसर भी दे रहे हैं। दोस्तों टर्बिलेरियन तो एक खुद ही क्लास का नाम है, तो दूसरे क्लास का नाम ट्रीमेटोडा है, ये तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि टर्बेरियंस जो टर्बिलेरियंस होते हैं वो आपको पता है क्लासेस तीन बटे हुए हैं। एक को बोलते हैं हम लोग टर्बिलेरियन, एक को बोलते हैं ट्रीमेटोडा, एक को बोलते हैं सिस्टोडा। तो जो टर्बिलेरियन है इसमें कौन आता है? इसमें प्लानेरिया आता है, डुजेसिया आता है, आपको याद होगा। और ये क्या है? ये फ्लैट वॉर्म है, इसलिए इनका सही आंसर क्या हो जाएगा? फ्लैट वॉर्म। तो आप सभी का बिल्कुल करेक्ट आंसर आना चाहिए कि this is the answer of flat worm. किसका आंसर हो जाएगा? फ्लैट वॉर्म का आंसर हो जाएगा। जी, उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों को टीटीसी याद होगा। क्या याद होगा? टीटीसी याद होगा। और टीटीसी तो जानते ही आप, और एक फार्मूला और जान जाइए, डीसीसी। डीसीसी क्या होता है? स्टूडेंट का दोपहर का दाल, सी का चावल और सी का चोखा। दाल चावल चोखा भी जानते रहिएगा। डीसीसी और टीटीसी। टीटीसी क्या है? टर्बिलेरिया, ट्रिमेटोडा, सिस्टोडा। तो आप अपने दाल चावल चोखा भी याद रखिएगा। शिव प्रसाद जी देखो मजा आई, बिल्कुल। विशाल वर्मा जी आई मजा ना, ओके गुड। अभिषेक जी बिल्कुल, सोनू कुमार को भी मजा आई, महिमा मिश्रा जी को भी मजा आई जी, अंकिता अनुकृति सिंह जी को भी मजा आई, त्रिषा यादव जी को, सलोनी गुप्ता जी को बिल्कुल। उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों को लगा यस सर दाल चावल चोखा ही चलेगा, बिल्कुल चलाते रहिए। अब हम नाम डिस्क्लोज नहीं कर सकते, नहीं तो आपको बताते जी किसके किसके सलाइवेशन होने लगा। वेरी गुड, मतलब दाल चावल चोखा का नाम सुनकर के सलाइवेशन होने लगा। पॉसिबल नहीं है, आप लोग बहुत दूर दूर से जुड़े हैं, नहीं तो हम सभी लोगों को सेवैयां जरूर खिलाते, लेकिन आप सिलेक्शन ले लो, सेवैयां मिलेंगी खाने के लिए, डोंट वरी, बी हैप्पी। ठीक, सिलेक्शन के बाद जरूर से जरूर मिलेंगी, और इसलिए ये ऑनलाइन है, हम आपको निमंत्रण नहीं दे पाते, ऑफलाइन होती तो कितना अच्छा होता, आप सबको खिलाया जाता। क्लियर? तो आप मेरी तरफ से सेवैयां बना के खा चुके होंगे, मुझे ये पता है। क्लियर टू ऑल ना? दाल चावल चोखे पे जीते रहिए, अच्छा लगेगा। क्लियर जी? उम्मीद करते हैं 16 का ऑप्शन नहीं दिख रहा है। कहां पे ऑप्शन नहीं दिख रहा है? वेयर दिख तो रहा है ऑप्शन। अब इस क्वेश्चन को देखिए और बेहतरीन तरीके से आंसर करिए, और मुझे पूरा उम्मीद है कि आप सभी का आंसर बहुत अच्छा आएगा। क्रॉस सेक्शन ऑफ बॉडी, ये है आपका cross section of the body of an invertebrate is given below. Identify the animals which has this body plan.
किसमें जो है बॉडी वॉल होती है, किसमें पैरेन्काइमा होता है, किसमें एलिमेंट्री कैनाल होती है। आपको ये कौन सा सेक्शन है? क्रॉस सेक्शन है। इसे देखकर बताना है कि ये किसका कैरेक्टर है, कॉकरोच का, राउंड वॉर्म का, प्लानेरिया का या फिर अर्थवॉर्म का। तो आपको देखने में क्या लग रहा है? आपको देखने में लग रहा है सर ये स्ट्रक्चर किसका है? ये स्ट्रक्चर है आपके प्लानेरिया का। अगर हम लोग क्रॉस सेक्शन काट के देखते हैं तो सभी का आंसर आता है sir this is the planaria. इसमें हमें एलिमेंट्री कैनाल भी देखने को मिलती है, बॉडी वॉल भी देखने को मिलती है, पैरेन्काइमा लेयर भी देखने को मिलती है। तो इसका सही आंसर प्लानेरिया। बहुत अच्छे, ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो उम्मीद करता हूं उसे भी आप हैंडल कर लेंगे। नेक्स्ट बेहतरीन question, locomotory organ in Taenia solium. Taenia solium का लोकोमोटरी आर्गन क्या कहलाता है? टेल मी फास्ट, सभी लोग बताइएगा टीनिया सोलियम का लोकोमोटरी आर्गन क्या कहलाता है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी लोगों का बिल्कुल सही आंसर आएगा। टीनिया सोलियम का लोकोमोटरी आर्गन क्या कहलाता है? टीनिया सोलियम का लोकोमोटरी आर्गन क्या कहलाता है? थोड़ा सा आपका आंसर देखना चाहता हूं कि आप लोग क्या आंसर कर रहे हैं। टीनिया सोलियम का लोकोमोटरी आर्गन किस नाम से जाना जाता है? जी उम्मीद करता हूं कि लगभग सभी लोग बता रहे हैं सर नन ऑफ दिस। जी दोस्तों, जितने लोगों ने आंसर किया है नन ऑफ दिस बिल्कुल करेक्ट आंसर है, क्योंकि टीनिया सोलियम का जब आप एबीपी करते हैं, एबीपी करते हैं, ऑटोप्सी, बायोप्सी और पोस्टमार्टम, तो आप पाते हैं सर ये तो पैरासाइट होता है, यहां तक कि हमने सुना है इसमें एलिमेंट्री कैनाल भी एब्सेंट होता है। ये टोटली किस पर डिपेंड करता है? होस्ट पर डिपेंड करता है। तो इसको खाने के लिए चलने की कोई जरूरत नहीं होती, चलने की कोई जरूरत नहीं होती है, इसलिए इसमें लोकोमोटरी आर्गन कुछ नहीं पाया जाता। Due to parasitic mode of life, इसकी पैरासिटिक मोड ऑफ लाइफ होने के कारण इसमें किसी भी तरीके का लोकोमोशन नहीं होता है, इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा कि ये ओके। तो इसका कोई भी क्या कहेंगे आप, इसका कोई भी लोकोमोटरी आर्गन नहीं होता है और ये लोकोमोटरी आर्गन इसमें एब्सेंट होता है। उम्मीद करते हैं कि ये भी फैक्ट आपको याद रहेगा, कुछ लोगों से एग्जाम में गलती हो सकती थी। To which of the following phylum class Trematoda belongs. आज ये क्वेश्चन कितना अच्छा लग रहा है, लेकिन जब आप इसका रिवीजन करना कम कर देंगे तो आपको यही वहां पर बैठ के सोचना ना पड़े कि किसको बिलोंग करता है। आज तो आप उड़ा दे रहे होंगे sir PLATYHELMINTHES is the right answer, क्योंकि आज तो आपके टंग पर है ये, ये कहां है? आपकी जुबान पर है, और आपको बेहतरीन तरीके से याद है कि PLATYHELMINTHES को तीन क्लासेस में डिवाइड किया गया है। ऐसे क्लासेस आपको प्रोटोजोआ से लेकर के प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, ये सब के आपको याद करके रखने हैं, और PLATYHELMINTHES तो हम याद करा ही देंगे।
और आप बिल्कुल फिक्र ना करें, आपके एग्जाम के पहले, अभी तो आपके फॉर्म, फिर उसके बाद डेट, हम बीच में किसी ना किसी दिन एक क्लास लेकर आएंगे जब हमारी पूरे फाइलम की एक साथ क्लास होगी और जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं हम सभी लोग, चाहे चार घंटे लगे, चाहे छह घंटे लगे, चाहे आठ घंटे लगे, चाहे दस घंटे लगे, लेकिन हम पूरे फाइलम को आपके सामने जरूर लेकर आएंगे, चाहे वो मुझे एप्लीकेशन पर ही लेकर आना पड़े, लेकिन हम अपनी क्लास ये लाएंगे जरूर और आपको नॉन कॉर्डेट का मास्टरमाइंड बनाएंगे, क्योंकि यहां से सोलह से अठारह क्वेश्चन आते हैं और हम नहीं चाहते कि एक भी क्वेश्चन आपका गड़बड़ हो। और आप जानते हो कि अगर हमें कुछ करना होता है तो हम आपको पहले से अनाउंसमेंट देते रहते हैं। आज आगाज हुआ है, आपके कान में ये बात गई है कि ऐसा होगा तो जरूर होगा, इम्पॉसिबल कोई चीज नहीं होती है, क्योंकि जिस दिन हम आपके बैच में फाइलम को फिनिश करेंगे उसके तीन से चार दिन के बाद हम पूरे फाइलम को एक साथ लेकर आएंगे। आपको पता है, मेरा फाइलम पढ़ाने का तरीका भी जानते हैं आप कि हम उसी फाइलम के वर्ड से आपको कोशिश करते हैं कि आपको सारे कैरेक्टर याद हो। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि फाइलम में पी जो था, पी के बाद क्या आया था, PLATYHELMINTHES में पी के बाद एल आया था और एल के बाद टी आया था। तो अगर मैं आपसे पूछ लूं कि PLATYHELMINTHES में टी का मतलब क्या था, तो मुझे पूरी उम्मीद है, पूरी आप पर बिलीव है कि आप सभी लोग मुझे टी का मतलब जरूर बता देंगे कि टी का मतलब क्या था। जितने लोग जानते हैं फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम देखना चाहते हैं कि आप में से कितने लोगों को याद है। जी जरूर बताएं फास्ट। देखिए आंसर आया ना, देखिए आंसर आना शुरू हो गया। Triploblastic thick cuticle, triploblastic thick cuticle. बस यही चाहते हैं कि यहां से आप सभी लोगों की चीजें इसी तरीके से तैयार रहें कि आप आसानी से एग्जामिनेशन में हैंडल कर सके। नेक्स्ट देखिए, the excretory organ of flat worms, PLATYHELMINTHES का एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या होता है? आपके सामने ऑप्शन है flame cell, nephridia, Malpighian tubules या रेनेट ग्लैंड्स। आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा flame cell is the right answer. जी, हमें जिस तरीके से आपको उम्मीद रहती है उसी तरीके से मुझे भी उम्मीद रहती है कि ये सारा मामला बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। जी दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपकी स्क्रीन पर। Flat worms are, flat worms होते हैं। आसान सा क्वेश्चन हैंडल करें फास्ट, आसान सा क्वेश्चन हैंडल करें फास्ट। मोटा मोटा लिखवाया है कि फ्लैट वॉर्म में PLATYHELMINTHES में ए शब्द से आपको बताया था कि क्या होता है, और आप सभी को याद होगा कि फ्लैटवॉर्म्स जो होते हैं आसिलोमेट होते हैं। क्या होते हैं? आसिलोमेट होते हैं। और आप में से ज्यादातर लोगों के आंसर बिल्कुल करेक्ट होंगे कि ये आसिलोमेट होते हैं। और जो लोग सिलोमेट वाले आंसर दे रहे हैं वो ज्यादा लोग नहीं हैं, लेकिन गंदे लोग हैं, सुधर जाएं, बहुत अच्छा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 से पहले आप सभी लोग देखें, आप में से जो लोग अभी तक किसी कारण बस क्लासेस से नहीं जुड़ पाए हैं, TGT PGT LT biology का हमने फ्रेश न्यू बैच लॉन्च किया है। आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग जो मंडे टू फ्राइडे पढ़ते हैं, मंडे टू फ्राइडे जो हमारी क्लासेस होती हैं, उसका हम सैटरडे को और संडे को रिवीजन का कार्य रखते हैं। इस सैटरडे हमने आपका रिवीजन कराया था जिम्नोस्पर्म का, आ, हमने आपका रिवीजन करवाया था, तो आप बताएंगे सर लाइकेन का रिवीजन करवाया था और प्लांट हार्मोन का रिवीजन करवाया था। और संडे की क्लास छुट्टी होने के कारण आज हम क्लास ले रहे हैं, हम लोग रिवीजन कर रहे हैं PLATYHELMINTHES का, और अभी हम लोग करेंगे एंजाइम का। इन दोनों का रिवीजन का कार्य आज हम लोग करेंगे बेहतरीन तरीके से। और आप में से जो लोग अभी तक किसी कारणवश बैच से नहीं जुड़ पाए हैं, वो सभी लोग बैच से जुड़ने के लिए इस Whatsapp नंबर पर 8756703588 पर ज्वाइन TGT लिखकर भेजें और PGT और LT BIOLOGY लिखकर भेजें और अपने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करें। आपके एडमिशन की प्रक्रिया रात के 1 बजे तक चलती है। रैबडाइट्स अकर इन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है 21 नंबर, और उम्मीद करता हूं सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आएगा। रैबडाइट्स अकर इन, रैबडाइट्स किसमें पाए जाते हैं? रैबडाइट्स अकर इन, ये रैबडाइट्स किसमें पाए जाते हैं? और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का आंसर आएगा रैबडाइट्स किसमें प्रेजेंट होते हैं। सही आंसर तो आप सभी का आएगा, ये मुझे पूरी तरीके से पता है, प्लानेरिया और Dugesia is the right answer. इसका सही आंसर है कि रैबडाइट्स जो होते हैं वो प्लानेरिया या डुजेसिया में पाए जाते हैं, मतलब टर्बिलेरियन में पाया जाने वाला कैरेक्टर है जिसे हम लोग रैबडाइट्स के नाम से जानते हैं। और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आ रहा होगा। Rhabdites is the right answer. Rhabdites occur in planaria, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, एक बार मन से पढ़िएगा, जो हम आपको अक्सर ऐसा लिख करके दिखाते हैं कि देखिए आपके पूरे फाइलम का कैरेक्टर क्या है। देखिए लिखा है ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, अनसेगमेंटेड होते हैं, आसिलोमेट होते हैं, बाइलैटरल सिमेट्री पाई जाती है, रिप्रोड्यूसिंग बोथ असेक्सुअली और सेक्सुअली रिप्रोडक्शन करते हैं, पैरासाइटिक फॉर्म में पाए जाते हैं। Above description is characteristic of phylum, ये किस फाइलम का कैरेक्टरिस्टिक्स है? तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी का बेहतरीन तरीके से आंसर आ रहा होगा कि these are the characteristics of PLATYHELMINTHES. ये किसका कैरेक्टरिस्टिक है? तो आप बताएंगे सर ये कैरेक्टरिस्टिक्स है PLATYHELMINTHES का। उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का आंसर यहां तक का बेहतर आंसर होगा। The contrast to annelid, The PLATYHELMINTHES show, कह रहे हैं कि the contrast to annelid PLATYHELMINTHES show. PLATYHELMINTHES क्या शो करता है जो कि एनिलिड नहीं शो करता? PLATYHELMINTHES ऐसा क्या शो करता है जो एनिलिड नहीं शो करता? तो आप बताएँगे PLATYHELMINTHES में एब्सेंस ऑफ बॉडी कैविटी होती है, आसिलोमेट होता है। PLATYHELMINTHES जो होता है एब्सेंस ऑफ बॉडी कैविटी होती है, मतलब ये आसिलोमेट होता है, जबकि एनिलिडा में ये कैरेक्टर पाया जाता है। PLATYHELMINTHES में ये कैरेक्टर एब्सेंट होता है, जबकि एनिलिडा में ये कैरेक्टर आपको देखने को मिलता है। तो सभी का आंसर आ रहा होगा एब्सेंस ऑफ, जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने लोगों ने आंसर किया है एब्सेंस ऑफ बॉडी कैविटी, सभी का बेहतरीन आंसर है। 24 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, the greatest ability of regeneration amongst the animals is found in. Question देखते ही आपके अंदर खुशी आ गई होगी कि the greatest ability of regeneration, greatest ability regeneration की किसमें देखने को मिलती है? एस्केरिस में, फेरिटुमा पास्थुमा में, हिरुडिनेरिया में, या फिर प्लेनेरिया में, डुजेसिया में। तो आप सभी का आंसर आ रहा होगा मैक्सिमम रीजनरेशन की पावर किसमें देखने को मिलती है? प्लेनेरियन में देखने को मिलती है। हमने बताया था रीजनरेशन की खोज किस वैज्ञानिक ने किया था। आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा, रीजनरेशन को पहली बार किसने खोजा था? तो उम्मीद करता हूँ कि सभी लोगों का आंसर आएगा कि रीजनरेशन को पहली बार खोजा था। आंसर देखते ही पता चल जाएगा आप में से कितने लोगों का सही आंसर आ रहा है। सर आर्थ्रोपोडा का एमसीक्यू, जलाल कुमार जी, <laughs> जलज कुमार जी, अभी आर्थ्रोपोडा पढ़ाया नहीं है दोस्तों इसलिए नहीं। फटाफट बताने की कोशिश करिएगा किसने खोजा था। कुमारी स्नेहलता जी, बिल्कुल ट्रेम्बली ने खोजा था, बिल्कुल अनीता यादव जी ने करेक्ट आंसर दिया है, नीलम पांडे जी ने दिया है, सोनी निषाद ने जी, भंडारी मौर्य जी ने, प्रतीक्षा जी ने, त्रिशा यादव जी ने, ये सभी लोग तो सच में बहुत अच्छे हैं आप लोग, आप लोग बेहतरीन तरीके से। बस हम अपने ओल्ड बैच से यही उम्मीद लगाए बैठे हैं कि ये अपना रिवीजन का कार्य revision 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 करते रहें और इधर पर एन टर्मिनल और इधर पर सी टर्मिनल लगा करके प्रोटीन को जन्म देते रहें और प्रोटीन के साथ अपनी पावर को मजबूत करते रहें और अपने एग्जाम में P for protein, P for pass होकर दिखाएँ। इन लोगों से हमें उम्मीद है कि ये सभी लोग पी फॉर पास होकर दिखाएँ। और हमारे जो नए लोग हैं वो भी कम नहीं है। अनिल कुमार यादव जी ने, आरती राजपूत जी ने, सृष्टि उपाध्याय ने, कुलदीप गंगवार ने, खुशबू यादव ने, ये सभी हमारे नए बच्चे हैं जी, ये सभी हमारे नए लोग हैं, एग्जाम ओरिएंटेड लोग हैं। इन लोगों ने कसम खाई है एक चीज की कि सर वक्त निकल गया कोई बात नहीं, लेकिन डीबीडीआर नहीं भू-, नहीं भूलेंगे, डेली डेली मतलब क्या करना है, डीबीडीआर, इनके लिए एक नारा दिया गया है कि डेली बेसिस डेली रिवीजन। ये क्या करेंगे, हर रोज रोज पढ़ेंगे, डे बाय डे रिवीजन का कार्य करते रहेंगे। क्या करेंगे, डे बाय डे, ये बिना शांति अख्तियार किए हुए, पहली बात तो मेरे साथ मिल करके छह घंटे ये क्लासेस करते हैं, इनके स्टेमिना को सलाम है। ये छह घंटे मेरे साथ क्लासेस करते हैं और अपना डेटा बचाते हैं, डेटा बचाते हैं, डेटा भी सेव करते हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं और उसके साथ डे बाय डे रिवीजन कर रहे हैं। और ये उन लोगों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं जो हमारे ओल्ड लोग हैं। ऐसा नहीं होता कि इनका भी आंसर गलत हो जाए, नहीं, इनका भी आंसर गलत नहीं होता, क्योंकि इनको जो समय मिल रहा है उसका जबरदस्त यूटिलाइजेशन कर रहे हैं और इस तरीके से यूटिलाइजेशन करते रहेंगे तो सच में बहुत अच्छा कर जाएँगे। जी क्लियर? जी खुशबू गौतम जी, हमें भी याद है, आपकी क्लास से एनर्जी मिलती है सर। चंद्रशेखर जी स्वागत है जी। अंकिता मौर्य जी, मुझे पता है कि आप सिलेक्शन लेने में न्यू हैं, ठीक, अभी सिलेक्शन नहीं हुआ है इसलिए सिलेक्शन के लिए आप न्यू हैं कि सर इस बार हम ही न्यू हैं, सिलेक्शन लेना है बस। तो ग्रेटेस्ट एबिलिटी ऑफ प्लेनेरियन किसमें पाई जाती है? तो ये ग्रेटेस्ट एबिलिटी ऑफ रीजनरेशन किसमें पाया जाता है? प्लेनेरियन में पाया जाता है। और प्लेनेरियन, प्लेनेरियन के बारे में किसने बताया था? तो बताया था ट्रेम्बली ने। Excretory organs in Taenia solium, Taenia solium में कौन से एक्सक्रीटरी आर्गन होते हैं? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी का बेहतरीन आंसर आएगा कि एक्सक्रीटरी आर्गन्स कौन होते हैं। आपका आंसर आ रहा है flame cell is the right answer. और जैसे ही ये क्वेश्चन देखते हैं आप फट से आंसर करते हैं और आपके बेहतरीन आंसर आते हैं, flame cell is the right answer. जी अगर किसी का कमेंट्स नहीं देख पाते हैं तो उसमें कोई एतराज की बात नहीं है, ये मानिए कि स्क्रोलिंग बहुत तेज होती है। क्लोरेगोगन सेल्स बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, see here and give me answer. सभी लोग देखें और मुझे आंसर बताएँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि सभी का बेहतरीन आंसर आएगा। जी clear to all. 26 number question, chloragogen cells resembles the following in function. ये किससे रिजेंबल करती है फंक्शन में? आप बताएँगे जो क्लोरेगोजन सेल्स है ये रिजेंबल करती है, ये भी एक्सक्रीटरी सेल्स है। कैसी सेल्स होती है? एक्सक्रीटरी सेल्स होती है।
एक्सक्रीटरी सेल्स होती है। बताने की कोशिश करिएगा, ये भी क्या होती है? एक्सक्रीटरी सेल्स होती है। जब एक्सक्रीटरी सेल्स होती है तो ये किससे रिजेंबल्स करती है? तो आप बताएँगे सर ये रिजेंबल करती है फ्लेम सेल से। किससे रिजेंबल करती है? फ्लेम सेल से रिजेंबल करती है और इसका सही आंसर हो जाएगा flame cell is the right answer. ये एक्सक्रीटरी सेल्स होती है और एक्सक्रीशन में हेल्प करती है और ये किससे रिजेंबल करती है? तो आप बताएँगे सर ये रिजेंबल करती है हमारे जी analogous to liver on the invertebrate. जी बिल्कुल सही। तो उम्मीद करते हैं कि flame cell is the right answer. आप सभी का आंसर आ रहा होगा flame cell is the right answer. ये एनालॉगस होती है इनवर्टिब्रेट के लीवर से, एनालॉगस होती है लीवर की, एनालॉगस, ये एनालॉगस होती है किसके? Analogous to the liver, analogous to the liver of invertebrate. Invertebrate बोले तो नॉन कॉर्डेट। तो उम्मीद करते हैं कि सभी का answer correct. Pseudocoelom is not found in, pseudocoelom किसमें नहीं पाया जाता? एस्केरिस में, एनसाइलोस्टोमा में, फैशियोला में, none of these. Pseudocoelom is not found in. तो आप बताएँगे सर हमारा फैसियोला हिपैटिका जो होता है आसिलोमेट होता है, इसमें स्यूडोसिलोम नहीं पाए जाते हैं। और उम्मीद करता हूँ सभी लोगों का बेहतरीन आंसर आ रहा होगा कि it has no pseudocoelom, इसमें कोई भी स्यूडोसिलोम नहीं पाया जाता है। जी उपासना चौहान जी, कमेंट दिख रहे हैं आपके, लेकिन स्क्रोलिंग इतनी तेज है कि वो नहीं जा रहे हैं। Clear? Next question, 28 number question, one example of animals having a single opening to the outside that serves both as mouth as well as anus. जो माउथ और एनस दोनों का काम करती है, इसे हम लोग ब्लाइंड सैक एनाटॉमी के नाम से जानते हैं। इसे हम लोग ब्लाइंड सैक प्लान के नाम से जानते हैं, जो कि ब्लाइंड सैक प्लान के नाम से जानते हैं, P L A N, blind sac plan के नाम से जानते हैं, जिसकी शुरुआत सिलेंट्रेटा से होती है। किससे होती है? जिसकी शुरुआत सिलेंट्रेटा से होती है, लेकिन ये PLATYHELMINTHES में भी पाया जाता है, इसलिए इसका सही आंसर फैशियोला हिपैटिका होगा। इसका सही आंसर फैशियोला हिपैटिका। जी सलोनी गुप्ता जी बिल्कुल करेक्ट आंसर। इसका सही आंसर फैशियोला हिपैटिका होगा। इसे ब्लाइंड सैक प्लान के नाम से जानते हैं। इसकी शुरुआत सिलेंट्रेटा से हुई है। Which of the following show anaerobic respiration, इसमें से कौन है जो एनारोबिक रिस्पिरेशन शो करता है? आप बताएँगे सर एनारोबिक रिस्पिरेशन वो शो करता है जो कहां रहता है? Inside the body. जब इनसाइड बॉडी रहता है तो उसको बना बनाया खाना मिलता है, तो वो एनारोबिक रिस्पिरेशन को शो करता है। तो इसमें से कौन है जो एनारोबिक रिस्पिरेशन को शो करता है? उम्मीद करते हैं आप सभी का बेहतरीन आंसर आएगा कि एनारोबिक रिस्पिरेशन को कौन शो करता है। जी tapeworm is the right answer. और लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा है कि tapeworm is the right answer. Good.
Very very good. Next question पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 30 आपकी स्क्रीन पर। Bilaterally symmetrical but acoelomate animal is. अच्छा क्वेश्चन है, बार बार आपके सामने आ रहा है और उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों को तीन तरीके से समझ में आ रहा होगा। बाईलैटरली सिमेट्रिकल, जो बाईलैटरली सिमेट्रिकल होते हैं आसिलोमेट एनिमल्स होते हैं। कौन है तो आप बताएंगे, ये आसिलोमेट एनिमल में नाम आता है लीवर फ्लूक का, और आप सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहा होगा, liver fluke is the right answer. Ji, Fasciola hepatica को हम लोग खुशी के मारे लीवर फ्लूक के नाम से जानते हैं। दोस्तों TGT, PGT, LT biology का एक नया बैच हमने लॉन्च किया है और इस बैच में हम आपको पर डे पांच क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं। पर डे आपको पांच क्लासेस मिलती हैं और इस पांच क्लासेस के माध्यम से आपकी तैयारी कराई जा रही है। सारी क्लासेस लाइव होती हैं। अगर आप वर्किंग हैं, अगर आप वर्किंग हैं, किसी कारणवश मॉर्निंग की क्लास को नहीं देख पाते तो वो क्लासेस आपकी एप्लीकेशन पर रहती हैं। आप पूरी ईमानदारी और जिम्मेदारी के साथ जब अपने स्कूल से या ऑफिस से लौट कर आए तो इन दो क्लासेस को जरूर पूरा करें, जिसमें हम नौ बज के पैंतालीस मिनट पर लोअर बॉटनी में कल से बैक्टीरिया टॉपिक शुरू करेंगे। कल से बैक्टीरिया टॉपिक शुरू करेंगे, उसके बाद आपको वायरस पढ़ाएंगे। तो कल का टॉपिक बैक्टीरिया होगा, नया टॉपिक होगा, दो दिन चलेगा, दो दिन में फिनिश हो जाएगा। उसके बाद दस ग्यारह बज के दस मिनट पर एक क्लास होगी जिसमें हम लोग ग्रोथ हार्मोन पढ़ रहे थे, ग्रोथ हार्मोन फिनिश हो गया है, फोटो पीरियोडिज्म पढ़ेंगे, उसके बाद फोटोसिंथेसिस शुरू हो जाएगा। तो आपकी ये दोनों क्लासेस अगर आप वर्किंग के नाते छूट जाती है तो आप पूरी जिम्मेदारी, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आप इस क्लास को जब आपको वक्त मिलता है तो कंटिन्यू करें। और अगर आपके दिल में यह ख्याल आता है कि सर हमारा एग्जाम सितंबर और अक्टूबर में होने वाला है तो क्या तब तक कोर्स खत्म हो जाएगा? हम आपसे पूछते हैं, एक पढ़े लिखे, पढ़े लिखे समझदार व्यक्ति की तरह बताइएगा कि अगर हम आपकी पांच क्लासेस डेली ले रहे हैं, मतलब आपका पांच टॉपिक डेली चल रहा है, पहला टॉपिक नौ बज के पैंतालीस मिनट पर लोअर बॉटनी, लोअर बॉटनी, दूसरा टॉपिक ग्यारह बज के दस मिनट पर प्लांट फिजियोलॉजी, तीसरा टॉपिक पांच चालीस पर आपका नॉन कॉर्डेट, चौथा टॉपिक सात बज के दस मिनट पर प्लांट एम्ब्रियोलॉजी, पांचवा टॉपिक साढ़े आठ बजे आपका बायोमोलिक्यूल्स। आप सबको पता है कि प्लांट एम्ब्रियोलॉजी खत्म होने वाली है, बायोमोलिक्यूल्स खत्म होने वाला है। कौन खत्म होने वाला है? प्लांट एम्ब्रियोलॉजी खत्म होने वाली है, बायोमोलिक्यूल्स खत्म होने वाला है।
जेनेटिक्स हमारा खत्म हो गया है और हमारा फिनिश होने वाला है नॉन कॉर्डेट भी। हम PLATYHELMINTHES तक पहुंच गए हैं, मुश्किल से 10 दिन की क्लास में फिनिश हो जाएगा नॉन कॉर्डेट। अब जब ये टॉपिक फिनिश होंगे तो प्लांट एम्ब्रियोलॉजी पर हम क्या लाने वाले हैं, तो आप बताएंगे एनिमल फिजियोलॉजी। और हम बायो जो बायोमोलिक्यूल्स चल रहा है इसकी जगह पर क्या लाने वाले हैं, तो आप बताएंगे हम इसकी जगह पर एक बेहतरीन टॉपिक आपका लाएंगे जो आपके बायोलॉजी के मेजर सेक्शन को कवर करेगा, जिसमें सॉइल, फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ की बात करेंगे। और जेनेटिक्स फिनिश होगा तो इसकी जगह पर हम लाएंगे cell biology. Non chordate finish होगा तो इसकी जगह पर हम लाएंगे कॉर्डेट। आप बताइए कि अगर एक महीने में मैं छह टॉपिक फिनिश कर सकता हूं तो आने वाले छह एक महीने में फिर आपके छह टॉपिक फिनिश हो जाएंगे। और इस तरीके से बारह टॉपिक के मास्टर आप दस अगस्त तक हो जाएंगे। दस अगस्त तक बारह टॉपिक आपके ग्रिप में होगा। आप एक बार सोच के देखो कि अगर बारह टॉपिक आपके ग्रिप में है और दस से पंद्रह अगस्त हुए हैं, आने वाले एग्जाम सितंबर में होने के चांस हैं, तो जो टॉपिक होगा कितने इजी तरीके से कवर कर लेंगे। आप सभी लोग जानते हो कि हमेशा दो क्लासेस चलती थी, टू क्लासेस मॉर्निंग इवनिंग, लेकिन आपके एग्जाम ओरिएंटेड बैच में पांच क्लासेस चल रही हैं। तो आप आपको अपने दिमाग से ये बात तो निकाल ही देना चाहिए कि कोर्स कवर होगा कि नहीं। कोर्स डिटेल में चल रहा है, कोई शॉर्टकट नहीं चल रहा है और सारी चीजें आपको डिटेल में पढ़ाई जा रही है, समझाई जा रही है। बस Aamir Sir जो तीन घंटे पढ़ाते थे उसको छह घंटे कर दिए हैं, साढ़े छह कर दिए हैं। जरूरत पड़ेगी तो नौ घंटे भी होंगे। तैयार रहिएगा आप लोग बिना किसी हेजिटेशन के। कंटिन्यू करिए, बस इतना मुझसे वादा करिए कि जितना मैं पढ़ा रहा हूं डे बाय डे आपका रिवीजन का कार्य करते रहना है। जितना बेहतर रिवीजन का कार्य करेंगे PLATYHELMINTHES की तरह हर चीज आपको आसान दिखेगा। तो जो लोग अभी तक किसी कारणवश बैच से नहीं जुड़ पाए हैं, जुड़ने के लिए इस नंबर पर Whatsapp करें और अपनी चीजों को बेहतरीन तरीके से कंटिन्यू करें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, उम्मीद करता हूं सभी लोगों को बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। Sometimes parasites themselves are parasitized by other organism. कह रहे हैं कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी पैरासाइट खुद पैरासिटाइज हो जाते हैं, कभी पैरा, कभी-कभी चोर का, चोर के ऊपर भी चोर आ जाता है। तब क्या होता है, तो महाचोर में लड़ाई होती है। तो लड़ाई होती है तो जो जीतता है वही बड़ा वाला चोर कहलाता है। अब आपको बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। जी भंडारी मौर्य जी, Aamir Sir के बैच में, ओके, आप लोगों को सच में स्क्रीन, स्क्रीन बहुत तेज रोल आउट हो रही है। क्लियर? देखिए लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा है और किसी ने, विशाल वर्मा ने शायद लिख दिया कि जीनोपसाइला में पाया जाता है। बहुत अच्छे, वेरी गुड जी, लगभग सभी लोगों का बेहतरीन आंसर, करेक्ट आंसर आ रहा है, वेरी गुड, एक्सीलेंट। और पिंकी कुमारी जी का सी कैसे आ गया? पिंकी जी संभालिए, गड़बड़ नहीं होना चाहिए।
जी क्लियर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा कि ऐसे को हम लोग क्या बोलते हैं, ऐसी कंडीशन को हम लोग बोलते हैं हाइपर पैरासिटाइज। क्या बोलते हैं? Hyper parasitize. Most most important याद रखिएगा। सिम्बियोन तो आप जानते हैं, कोरिलेशन। इंडोपैरासाइट तो आप जानते हैं जो शरीर के अंदर होता है, एक्टोपैरासाइट भी आप जानते हैं जो शरीर के बाहर होता है। इस क्वेश्चन पर स्टार रखिएगा, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। और आप लोग TGT के साथ साथ भी जो एनवीएस का फॉर्म भरे हैं वो एनवीएस में भी आपके ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। आप अपनी तैयारी को एक बेहतरीन मुकाम देते रहिए। आपके साथ तीन तीन चीजें हैं, एक तो आपका TGT का एग्जाम है, TGT के साथ जो PGT देंगे उनका PGT का भी एग्जाम है, उसके बाद एनवीएस आपके सामने अनाउंस्ड है, उसके बाद आपको कहीं ना कहीं से खबर मिलती है कि LT BIOLOGY भी अनाउंस होने वाली है। जब LT की वैकेंसी आ जाएगी तो एक वैकेंसी आपको और मिलेगी। ये तीन वैकेंसी 2022 में आपके सामने है। हम चाहते हैं कि इन तीनों में से आप किसी ना किसी में एक में अपना कब्जा जमा लें, कब्जा जमा लें, उसके बाद फिर बात होगी आगे के प्लान की। तो इस तरह से मेहनत करिए, जूझ के मेहनत करिए। मुझे पता है कि मेहनत करते समय आपको कुछ दिखता नहीं है, लेकिन सिलेक्शन जब होता है दोस्तों तो जो खुशी होती है उस खुशी को आप किसी से शेयर भी नहीं कर सकते, लोग आपसे शेयर करेंगे। आप इतने खुश रहेंगे कि ना पूछिए कितना बेहतर जिंदगी में मोड़ आएगा। उस मोड़ को ध्यान में रखते हुए खूब जबरदस्त रिवीजन का कार्य करते रहें। पढ़ाने का काम मुझ पर छोड़ दें, हम आपके लिए तैयार हैं, डोंट वरी। मेहलिस ग्लैंड पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था, हर बार पूछा जाता है। Mehlis gland of tapeworm are associated with, Mehlis gland जो होती है वो किससे एसोसिएटेड होती है? तो बच्चा बच्चा जानता है सर मेहलिस ग्लैंड जो होती है वो रिप्रोडक्शन से एसोसिएटेड होती है। बच्चा बच्चा जानता है कि सर ये रिप्रोडक्शन से एसोसिएटेड होती है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कम से कम 30 से 35 क्वेश्चन आपके TGT और PGT में ऐसे डायरेक्ट आते हैं। 30 से 35 क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं और डायरेक्ट क्वेश्चन का भी आपसे गलत नहीं होने चाहिए। इस हिसाब से आपको प्रैक्टिस करके रखना है और वो भी प्रैक्टिस खुद नहीं करना है, हम हैं आपके लिए, डोंट वरी। आप केवल मैटर को रिवाइज करते रहिए बस। Malpighian tubules are analogous to, Malpighian tubules जो होती है वो किसके एनालॉगस होती है? जब आप एनालिडा पढ़ेंगे तो उसमें आएगा मालपीघियन ट्यूब्यूल्स, लेकिन अभी आपसे पूछा गया है ये किसके एनालॉगस होती है। तो दोस्तों सभी लोग बताइएगा कि सर ये एक्सक्रीटरी आर्गन के एनालॉगस होती है, वो भी एक्सक्रीटरी आर्गन कौन सा है? आप बताएंगे फ्लेम सेल्स। ये फ्लेम सेल्स के एनालॉगस होती है। नेवर फॉरगेट, आपने फ्लेम सेल्स के बारे में पढ़ा है और फ्लेम सेल्स को आप जानते हैं कि ये किसमें पाया जाता है। जी प्रैक्टिस के लिए आपको कहीं पर नहीं भागना है, आप बिल्कुल परेशान ना हो। सारे टॉपिक की प्रैक्टिस वाइज सेशन यहाँ पर चलेंगे। अभी हम अपने बैच के चल रहे हैं, हमारे बैच में जो टॉपिक चलता है हम उसी की प्रैक्टिस कराते हैं बैच के बच्चों के लिए। Tapeworm does not possess digestive system. Tapeworm में डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता है, as it does not require solid food, obtain food through the general surface, does not require food, lives in intestine. आप सबका आंसर आ रहा होगा, बिल्कुल बेहतरीन आंसर आप सभी की स्क्रीन पर। जी बहुत अच्छे, वेरी गुड, एक्सीलेंट। बताने की कोशिश करिएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर। और लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा है, इसमें से कुछ लोगों का डी आंसर आ रहा है और कुछ लोगों का बी आंसर आ रहा है। तो आपसे कहा, कहा जा रहा है tapeworm does not possess digestive system. Tapeworm में डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता है। क्यों नहीं होता? It does not require solid food, ये सॉलिड फूड नहीं चाहता, ये अपना फूड जो है जनरल सरफेस से अटेंड कर लेता है, इसलिए इसमें नहीं होता। तो जितने लोगों ने बी आंसर टिक किया है उन लोगों के सभी के आंसर करेक्ट हैं। बी, बी आंसर, ये पैरासाइट होता है, liver lives in intestine, intestine में रहता है, लेकिन ये फूड कैसे लेता है? जनरल सरफेस से लेता है, इसमें कोई एलिमेंट्री कैनाल नहीं होती है और जनरल सिस्टम, जनरल सरफेस द्वारा ये फूड को ऑब्टेन करता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी। क्या हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा। डाइजेस्टिव सिस्टम पूछा है, obtain food from body surface. जी डाइजेस्टिव सिस्टम क्यों नहीं होता है ये आपसे नहीं पूछा है, आपसे कह रहा है tapeworm does not possess digestive system as it, इसके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता है क्योंकि ये अपना फूड कैसे एब्जॉर्ब करता है? जनरल सरफेस से। क्लियर जी? उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों को बेहतरीन तरीके से clear. Obtain food through body surface. Next question, intermediate host of, intermediate host of liver fluke. Liver fluke का इंटरमीडिएट होस्ट कौन होता है? इंटरमीडिएट होस्ट कौन होता है बताने की कोशिश करिएगा। 35 नंबर क्वेश्चन है आपका। और याद रखिएगा जब भी कभी पूछे कि लीवर फ्लूक का इंटरमीडिएट होस्ट कौन सा होता है, जो एग्जाम ओरिएंटेड बैच के लोग हैं, माइंड मैप के बैच के लोग हैं, वो बिल्कुल ना घबराएं। ये अभी हम लोग मंडे कल से इसको पढ़ना शुरू करेंगे तो आपको ये सारी लाइफ साइकिल बेहतरीन तरीके से याद हो जाएगी। इसका सही आंसर है स्नेल। कौन होता है? Snail is the right answer. और जितने लोगों ने स्नेल आंसर टिक किया है सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। जी snail is the right answer. आप लोग के भी आंसर ये करेक्ट आने लगेंगे, don't worry, be happy.
उम्मीद करता हूं यहां तक की बातें आप सभी की क्लियर। 36 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, the embryo of Taenia present in ripe proglottid is. कह रहे हैं कि जो टीनिया सोलियम होता है उसका जो एम्ब्रियो होता है, embryo of Taenia present in the ripe proglottids, जो राइप प्रोग्लॉटिड्स में पाया जाता है वो किस में पाया जाता है? टेट्राकैंथ में, हेक्साकैंथ में, मिरासीडियम में या ब्लैडर वॉर्म में। 36 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। तो दोस्तों जब कभी पूछा जाए टीनिया एम्ब्रियो होता है टीनिया सोलियम का वो कहां पर प्रेजेंट होता है, तो आपका आंसर आएगा सर ये प्रेजेंट होता है प्रोग्लॉटिड्स में। किसके प्रोग्लॉटिड्स में? टेट्राकैंथ के, हेक्साकैंथ के। तो आप सबका आंसर आएगा हेक्साकैंथ के प्रोग्लॉटिड्स में। हमारे ओल्ड लोगों का लगभग लगभग सही आंसर आ रहा होगा हेक्साकैंथ, लगभग लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा हेक्साकैंथ। और हमारे नए लोग बिल्कुल घबराए नहीं, पढ़ने के बाद आपके बेहतरीन तरीके से याद हो जाएंगे कि किसमें पाया जाता है। Next question 37, Schistosoma is a parasite found in. Schistosoma एक पैरासाइट होता है, वो कहां पाया जाता है? सिस्टोसोमा एक पैरासाइट होता है, वो कहां पाया जाता है? सभी लोगों के आंसर आना चाहिए कि सिस्टोसोमा एक पैरासाइट होता है। जी मुकेश कुमार जी कंफ्यूज नहीं, ये मौका है अपने को सुधारने का। सिस्टोसोमा एक पैरासाइट होता है, वो कहां पाया जाता है? तो सबका आंसर आ रहा होगा सिस्टोसोमा ब्लड में पाया जाता है। कहां पाया जाता है? ब्लड में पाया जाता है। Most most important. 38 number question आपकी स्क्रीन पर, ऑन्कोस्फीयर अकर्स इन, ऑन्कोस्फीयर्स किसमें होता है? ऑन्कोस्फीयर्स अकर्स इन, ऑन्कोस्फीयर्स किसमें पाया जाता है? एस्केरिस में, फैसियोला में, टीनिया सोलियम में, प्लानेरिया में। ऑन्कोस्फीयर किसमें पाया जाता है? सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा। 38 नंबर क्वेश्चन, और मुझे पता है कि आप सभी का आंसर आ रहा होगा Taenia is the right answer. Oncosphere किसमें पाया जाता है? ये टीनिया में पाया जाता है, और मुझे पता है कि आप सभी के बेहतरीन आंसर आ रहे होंगे, Taenia solium is the right answer. मतलब आपके आंसर, आपकी चीजें ये बताती हैं कि आपके फाइलम बहुत बेहतर मोड में चल रहे हैं। अच्छा लगा आपके फाइलम के प्रश्नों को, आंसर को देख करके। Transfer of Taenia to secondary host, transfer of Taenia to secondary host occurs as, बताने की कोशिश करिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और लगभग लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा है। जब दोस्तों ट्रांसफर ऑफ टीनिया का पूछे और सेकेंडरी होस्ट पूछे तो occurs in oncosphere is the right answer. Oncosphere is the right answer. कुछ लोग सिस्टी सर्कस वाले कहां चल रहे हैं, बताने की कोशिश करिएगा जी।
उम्मीद करता हूं कि लगभग सही। 40 number question, what is true of Taenia solium? Taenia solium के बारे में क्या सही है? देखिएगा, बताने की कोशिश करिएगा। टीनिया सोलियम के बारे में क्या सही है? टीनिया सोलियम के बारे में क्या सही है? It sucks food from host by means of oral suckers. ये ओरल सकर्स द्वारा फूड को सक करता है। It has head, neck and thorax and abdomen is absent. इसमें हेड होता है, नेक होता है, थोरैक्स होता है, लेकिन एब्डोमेन एब्सेंट होता है। Oncospheres are highly resistant and can withstand boiling temperature. कह रहे हैं ऑन्कोस्फीयर जो होते हैं वो हाईली रेजिस्टेंस होते हैं और ये इनके पास बॉइलिंग टेम्परेचर होता है। The animals has no mouth, इसमें कोई माउथ नहीं होता। No alimentary canal and anus, इसमें ना तो कोई एलिमेंट्री कैनाल होता है ना तो एनस होता है। आपसे पूछा जा रहा है इसमें कौन सा सही है? जी देखिए, लगभग लोगों ने आंसर किया है डी को लॉक किया जाए। अंकिता मौर्य जी ने ताला भेज दिया है कि सर डी को लॉक कर दीजिए, D is the right answer. और मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, D is the right answer. जो टीनिया सोलियम होता है इसमें कोई माउथ नहीं होता, no mouth, alimentary canal, no alimentary canal and anus, anus भी नहीं होता। तो टीनिया सोलियम के बारे में यही ज्यादा सही है और उम्मीद करता हूं कि लगभग सभी लोगों का बिल्कुल सही आंसर आ रहा है, D is the right answer. जो यहां पर, यहां पहला ऑप्शन तो आपको यहीं से गलत हो गया कि ये ओरल सकर से सक करता है क्योंकि वो बॉडी सरफेस से लेता है। ठीक, उम्मीद करता हूं ये 40 क्वेश्चन थे आपके किसके, तो आप बताएंगे ये 40 क्वेश्चन थे हमारे सिलेंट्रेट PLATYHELMINTHES के। अब हम लोग चलते हैं अब दूसरे दुनिया की ओर, दूसरे टॉपिक की ओर। आप सभी लोग देखिएगा यहां पर क्वेश्चन आपके सामने है, मोस्ट इंपॉर्टेंट एंजाइम। एक बार थोड़ा सा पानी पी लीजिए आप लोग, फिर हम लोग शुरू करते हैं। PLATYHELMINTHES के सभी अच्छे गए बिल्कुल। अब देखिएगा एंजाइम्स की तरफ मूव कर रहे हैं, अभी हमें इसका आंसर नहीं चाहिए, आप लोग एक एक घूंट पानी पी लीजिए, फिर शुरू करते हैं।
ओके चंद्रशेखर जी, आइए शुरू करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का बिल्कुल बेहतरीन आंसर आएगा। आप सभी लोगों का बिल्कुल बेहतरीन आंसर आएगा क्लासिफिकेशन ऑफ ENGYMES। और मुझे पूरी तरीके से पता है कि आप सभी लोग बिल्कुल अच्छे से आंसर करिएगा, समझ समझ के आंसर करिएगा, कोई जल्दीबाजी नहीं है मुझे। और आपके हम उम्मीद करते हैं कि सारी बातें आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आनी चाहिए। ENGYMES that catalyze interconversion of optical geo-, geometrical, interconversion of optical, geometrical ORR positional isomers. कह रहे हैं कि ENGYMES, ऐसा एंजाइम कौन सा है जो कैटालाइज करता है इंटरकन्वर्जन ऑफ ऑप्टिकल का, जियोमेट्रिकल का और पोजिशनल आइसोमर्स का। तो आइसोमर्स का नाम आया है तो आप सभी का आंसर आ रहा होगा, ये आइसोमेरेज हो सकता है। कौन हो सकता है? आइसोमेरेज। देखिए मैक्सिमम लोगों का आंसर 100% करेक्ट आ रहा है दोस्तों, बहुत अच्छे। इसके लिए तो सच में आप लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किया। Isomerases is the right answer. ये सब क्वेश्चन कह सकते हैं आप एम आई एम पी है, एम आई एम पी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, संभालिएगा, ये क्वेश्चन केवल आप ही के सही हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, और उम्मीद करता हूं कि लगभग सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट आएगा। Systematic approach of naming enzyme, कह रहे हैं कि जो एंजाइम का नामकरण क-, किया जाता है हैज बीन रिकमेंडेड बाय, किसके द्वारा, किस कमीशन के द्वारा रिकमेंड किया जाता है? इंटरनेशनल यूनियन ऑफ फिजियोलॉजी द्वारा, इंटरनेशनल यूनियन ऑफ बायोकेमिस्ट्री द्वारा, इंटरनेशनल यूनियन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी द्वारा, international union of genetic engineering द्वारा। नाम हो रहा है एंजाइम का। एंजाइम किससे मिलकर बनता है? एमिनो एसिड से। एमिनो एसिड्स क्या होते हैं? केमिकल होते हैं। केमिकल का अध्ययन किसमें करते हैं? केमिस्ट्री में करते हैं। जब इसी का अध्ययन बायो में करते हैं तो क्या कहलाता है? बायोकेमिस्ट्री कहलाता है। और इसका जो कमीशन है, जो इसका नामकरण करता है, वो कौन है? बायोकेमिस्ट्री है। तो union of international union of biochemistry, I U B, international union of biochemistry is the right answer. और उम्मीद करते हैं कि जब ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा तो अब आपसे कभी गलत नहीं होगा। पहले भी पूछा जाता तो ये आपसे गलत ना होता। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 आपकी स्क्रीन पर। Basically how many types of enzyme, basically how many types of enzymes बताने की कोशिश करिएगा कितने टाइप्स के एंजाइम्स हैं have been recognized by International Union of Biochemistry. International Union of Biochemistry द्वारा कितने एंजाइम को, कितने एंजाइम को रिकॉग्नाइज्ड किया गया है? इंटरनेशनल यूनियन ऑफ बायोकेमिस्ट्री द्वारा कितने एंजाइम को रिकॉग्नाइज किया गया है? ऑप्शन है चार, ऑप्शन है पांच, ऑप्शन है छह, ऑप्शन है आठ। दोस्तों याद रखना इसका आंसर सिक्स है। क्या है इसका आंसर? सिक्स है। छह एंजाइम को इस संस्था द्वारा रिकमेंड किया गया है, रिकॉग्नाइज किया गया है। Six is the right answer. याद कर लेना है, हम आने वाली अपने बायोमोलिक्यूल्स की क्लास में इसको टॉपिक को ही रख देंगे, इंटरनेशनल यूनियन ऑफ बायोकेमिस्ट्री। जो थोड़े से कमीशन है उनके बारे में हम आपसे डिस्कशन कर लेंगे, आप बिल्कुल परेशान मत होइएगा। In the modern system of nomenclature which one of the following enzyme occupies first position? कह रहे हैं कि जो नॉमेनक्लेचर का सिस्टम है उस नॉमेनक्लेचर के सिस्टम में पहले प्लेस पर किसे ऑक्यूपाइड किया गया है? In the modern system of nomenclature which one of the following enzyme, इसमें से कौन सा एंजाइम है जिसे फर्स्ट पोजीशन दी गई है? ऑप्शन है ऑक्सीडोरिडक्टेज, ट्रांसफेरेज, हाइड्रोलेज और लाइगेस। तो इसका सही आंसर सभी लोग जानते रहिएगा, इसका सही आंसर है ऑक्सीडोरिडक्टेज। पहले पोजीशन पर कौन सा एंजाइम रखा गया है? ऑक्सीडोरिडक्टेज को रखा गया है। पहले पोजीशन पर किस एंजाइम को रखा गया है? तो आप सभी का आंसर आएगा सर ऑक्सीडोरिडक्टेज को पहले पोजीशन पर रखा गया है। जी बहुत अच्छे, वेरी गुड जी विनीत कुमार जी बिल्कुल सही जी। उम्मीद करते हैं कि यहां तक की बातें सभी लोगों को बेहतरीन तरीके से क्लियर है। ऑक्सीडोरिडेस, ऑक्सीडोरिडक्टेज को पहले स्थान पर रखा गया है। The plant protein, the plant proteinases are endopeptidase enzyme is, ये कैसे एंजाइम की कैटेगरी में आते हैं बताइएगा। द प्लांट प्रोटीनेजेस, प्लांट का एंजाइम प्रोटीनेजेस है और एंडोपेप्टाइडेजेस है, ये दोनों एंजाइम एक ही हैं। इज, ये कैसे एंजाइम है? यूरिएज है, क्रिस्टल फॉर्म में है। आप कहेंगे नहीं सर ये पापायन है। क्या है ये? पापायन है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये पेप्सिन के कैटेगरी के नहीं है, ये ट्रिप्सिन के कैटेगरी के नहीं है, ये पापायन एंजाइम है। ये पापायन एंजाइम है जिसे हम लोग प्रोटीनेज या इंडोपेप्टाइडेज के नाम से जानते हैं। Papain is the right answer for it. जी अर्चना वर्मा जी, ये क्वेश्चन थोड़े से नोट करते हुए जाइएगा, इंपॉर्टेंट है।
Nitrate nitrate reductase enzyme is responsible for the formation of. Most important question, question number 6 आपसे पूछ रहा है कि nitrate reductase enzyme is responsible for, nitrate reductase enzyme किसके फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल, या आप कह सकते हैं किसके लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आप बताएँगे नाइट्रेट रिडक्टेज जो होता है ये बनाता है NO2, और जो NO2 होता है ये चेंज होता है NO3 में। आगे क्वेश्चन आएगा तो यहाँ डील करेंगे, आप बताइएगा NO2 ये जो नाइट्रो, नाइट्रेट रिडक्टेज है ये क्या करता है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को नाइट्राइट में कन्वर्ट करता है। फिर ये नाइट्राइट कन्वर्ट होता है नाइट्रेट में, और फिर पौधे इस नाइट्रेट को एब्जॉर्ब करते हैं और यूटिलाइज करते हैं। तो नाइट्रोजन को नाइट्राइट में कौन बदलता है, तो आपके पास आंसर आएगा सर नाइट्रोजन को नाइट्राइट में बदलता है ये आपका एंजाइम नाइट्रेट रिडक्टेज। तो नाइट्रेट रिडक्टेज क्या करता है, उम्मीद करते हैं सभी लोगों के दिमाग तक पहुँच गया होगा। The first enzyme that reduces nitrates into nitrites and ammonia in plants. कह रहे हैं इसमें से कौन सा एंजाइम है जो नाइट्रेट्स को नाइट्राइट्स में रिड्यूस करता है, कौन सा एंजाइम है जो नाइट्राइट, नाइट्रेट्स को नाइट्राइट में रिड्यूस करता है। यहाँ पर नाइट्राइट में रिड्यूस करने की बात आई है, तो कौन है नाइट्राइट में और अमोनिया में, अमोनिया में, नाइट्राइट और अमोनिया में कौन इसको रिड्यूस करता है। दोस्तों जो अमो नाइट्राइट, नाइट्रेट है, नाइट्रेट ये क्या है, ये नाइट्रेट है। नाइट्रेट को नाइट्राइट में कौन बदलता है, तो आप बताएँगे सर नाइट्रोजन को भी नाइट्राइट में कौन बदलता है और नाइट्रेट को भी कौन बदलता है, ये एक ही एंजाइम है जो बदलता है, उसका नाम है नाइट्रेट रिडक्टेज। नाइट्राइट रिडक्टेज नहीं, नाइट्रेट रिडक्टेज। क्या बोलेंगे, नाइट्रेट रिडक्टेज है जो इसको नाइट्रेट में बदलता है। नाइट्राइट में चेंज करने वाला एंजाइम कौन सा है, तो आप बताएँगे सर नाइट्रेट रिडक्टेज। याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बस आपसे पूछ ले कि कौन सा है जो नाइट्राइट में बदलता है, नाइट्राइट में NO2, अमोनिया में बदलता है, तो आपका आंसर आएगा नाइट्रेट रिडक्टेज है जो कि नाइट्राइट और अमोनिया में बदलने का काम करता है। क्लियर? नहीं, टफ नहीं है, यही आपके एग्जाम में आते हैं जो आपको बाहर कर देते हैं। The enzymes responsible for atmospheric nitrogen fixation, कौन सा एंजाइम है जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? आप सभी लोग उड़ा देंगे। कौन सा एंजाइम है जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए कौन सा एंजाइम रिस्पॉन्सिबल होता है? 90% लोग का आंसर आ रहा होगा नाइट्रोजिनेज, और उम्मीद करते हैं 100% लोग आंसर कर रहे होंगे nitrogenase is the right answer.
Nitrogenase is the right answer. और उम्मीद करते हैं लगभग लगभग सभी लोगों का आंसर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चल रहे हैं, question number 9। At the time of cotton seed germination, जब कॉटन सीड जर्मिनेशन होता है, जब कॉटन सीड्स जर्मिनेशन होता है, the stored food is digested by, तो जो स्टोर्ड फूड होता है वो कौन डाइजेस्ट करता है? मोटा मोटा लिखवाया था और याद करवाया था कि इसको डाइजेस्ट कौन करता है। इसको डाइजेस्ट करता है स्टोर्ड फूड स्टार्च होता है, और इसको डाइजेस्ट, स्टार्च को डाइजेस्ट कौन करता है? Amylase. Amylase is the right answer. दिमाग लगाते तो खबर मिलती कि स्टोर्ड फूड कौन सा होता है। स्टोर्ड फूड जो होता है स्टार्च होता है। स्टार्च को डाइजेस्ट कौन करता है? तो ये डाइजेस्ट करता है एमाइलेज। जी, एंजाइम के क्वेश्चन सही हो रहे हैं सारे question. Archana Saini ji very good, excellent, यही उम्मीद है। Next question, fat is hydrolysed by enzyme lipase. कह रहे हैं कि फैट जो होता है, फैट इज हाइड्रोलाइज्ड, फैट जो होता है वो हाइड्रोलाइज्ड होता है लाइपेज एंजाइम की उपस्थिति में। किसमें हाइड्रोलाइज होता है? बच्चा बच्चा जानता है कि फैट बदल जाता है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। किसमें बदल जाता है? फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में बदल जाता है। और उम्मीद करते हैं कि लगभग आप में से 99% लोग आंसर कर रहे होंगे ग्लिसरॉल एंड फैटी एसिड। जी, ये तो मेरा काम है कि जो आपको टफ लगता है उसे आसान बना दें और उस आसान से शब्द में आप बेहतरीन तरीके से आंसर को रिस्पॉन्स करें। जी, उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें 10 क्वेश्चन आपके सही। एक बार कमेंट करके बताइएगा कि 10 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। एक बार कमेंट करके बताइएगा कि 10 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए एंजाइम वाले। मुझे उम्मीद है कि 8 के ऊपर सबके सही होंगे। टेल मी फास्ट। जी जी Soni Nishad ji, glycerol and fatty acid. देखिए 8 के ऊपर सब जा रहे हैं, 8 9, कोई कोई तो 10। जी 8 9, 8 प्लस 10 बाई 10 भी लोग हैं, बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छी अर्चना सैनी जी। रिवीजन करें, नोट करें और लेवल को हम कभी कम नहीं करेंगे। ये लेवल आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप में से जो लोग क्लास में देर से जुड़े हैं, किसी कारणवश अभी तक लाइक की बटन को प्रेस नहीं कर पाए हैं, वो सभी लाइक की बटन को प्रेस करें, आगे के क्वेश्चन के लिए तैयार रहें। Fast and fast, don't late.
सबस्ट्रेट ऑफ एमाइलेज एंजाइम, जो एमाइलेज एंजाइम होता है उसका सबस्ट्रेट क्या होता है? कुछ नहीं बोलेंगे हम, देखते हैं आप में से कितने लोगों का आंसर सही आता है। कुछ नहीं बोलेंगे, देखते हैं आप में से कितने लोगों का आंसर करेक्ट आता है। जी फास्ट, हाई फाई, ओके, फटाफट बताने की कोशिश करिएगा। लोगों का सही आंसर आ रहा होगा। सबस्ट्रेट, सबस्ट्रेट पूछा है भाई कि एमाइलेज किस पर काम करता है, तो बच्चा बच्चा जानता है सर एमाइलेज तो स्टार्च पर काम करता है। तो जितने लोगों ने आंसर किया होगा सी, सभी लोगों का आंसर बिल्कुल 100% श्योरिटी के साथ करेक्ट होगा। जी बहुत अच्छे, very good, excellent. Next question, 12 number question आपकी स्क्रीन पर, enzyme which hydrolyses starch to maltose. इसमें से कौन सा एंजाइम है जो स्टार्च को माल्टोज में बदलता है? कौन सा एंजाइम है जो स्टार्च को माल्टोज में बदलता है? बच्चा बच्चा जानता है कि स्टार्च जो होता है वो किसमें बदलता है? वो बदलता है माल्टोज में, और जो माल्टोज होता है ये बदलता है ग्लूकोज में। किसमें? ग्लूकोज में। तो स्टार्च को कौन बदलता है? स्टार्च को बदलता है एमाइलेज माल्टोज में, और माल्टोज को कौन बदलता है? ये बदलता है माल्टेज ग्लूकोज में। तो आप सभी का आंसर 100% श्योरिटी के साथ आ रहा होगा, amylase is the right answer. Ji ji clear. Soni Nishad ji, Shailaja ji, Mithilesh Kumar ji, Prashant ji, Upasana ji, Neeta Pandey ji, Saurabh ji, Arvind Kumar ji, Ramesh ji, Kumari Shailaja ji, Anu, Anupurna ji, Seema ji, Pradyumna ji, Shalini ji, Mamta Yadav ji, G R Yadav ji, Saloni Gupta ji, Ankita Maurya ji, Trisha Yadav ji, Suman ji, Saloni ji, Shivanshi ji, Chandni ji, सभी लोगों का, बिंदुसार जी, अर्चना वर्मा जी, अभिषेक गिरी जी, शालू वर्मा जी, शिवांशी जी, रचना जी, रेखा जी, सभी लोगों का स्वागत है, अभिनंदन है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, 13, which one is not an example for hydrolases. इसमें से कौन है जो हाइड्रोलेजेस का एग्जाम्पल नहीं है? ऑप्शन है डिहाइड्रोजिनेस, आप पकड़ लिए होंगे फट से। हाइड्रोलो-, हाइड्रोलेज का ऑप्शन कौन नहीं है? हाइड्रोलेज का ऑप्शन नहीं है डिहाइड्रोजिनेस।
हाइड्रोलेजेस का ऑप्शन कौन सा नहीं है? हाइड्रोलेजेस का ऑप्शन नहीं है डीहाइड्रोजिनेज, डीहाइड्रोजिनेज ऑप्शन नहीं है। इसका सही आंसर होगा कि हाइड्रोलेज कौन नहीं करता? हाइड्रोलेज नहीं करता है डीहाइड्रोजिनेज। डीहाइड्रोजिनेज ये हाइड्रोलिसिस में भाग नहीं लेता है। Most most important. 14 number question, which enzyme digest the stored food material of castor seed? Castor seed के स्टोर्ड फूड मटेरियल को कौन डाइजेस्ट करता है? कैस्टर सीड में स्टोर्ड फूड मटेरियल क्या होता है? कैस्टर सीड में स्टोर्ड फूड मटेरियल क्या होता है? तो आप बताएँगे सर कैस्टर सीड में स्टोर्ड फूड मटेरियल फैट होता है, और इस फैट को डाइजेस्ट कौन करेगा? इस फैट को डाइजेस्ट करेगा लाइपेस। कैस्टर सीड में स्टार्च नहीं होता है, संभालिएगा, कैस्टर सीड में स्टार्च नहीं होता है, फैट होता है। और फैट को डाइजेस्ट कौन करता है? तो आप बताएँगे सर फैट को डाइजेस्ट करता है हमारा एंजाइम जिसे हम लोग लाइपेस कहते हैं। इसीलिए तो पूछा है कैस्टर सीड में क्या होता है? फैट होता है। 15 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, आंसर बताइएगा, और उम्मीद करते हैं कि आप में से सभी लोग बेहतरीन आंसर बताएँगे। आप में से सभी लोग बेहतरीन आंसर बताएँगे। क्वेश्चन पढ़िएगा, आंसर बताइएगा एकदम। <clears throat> The figure given below shows the conversion of substrate into product by enzyme. इसमें सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट बन रहा है। क्या बन रहा है? सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट बन रहा है। In which one, one of the following four option the components of reaction labelled as A B C D are identified correctly. आपको करेक्टली आइडेंटिफाई करना है। सबसे पहले देखिए ए पूछ रहा है, ए ये, फिर आपसे बी पूछ रहा है, फिर आपसे सी पूछ रहा है, फिर आपसे डी पूछ रहा है। गौर से देखिए, ये सबस्ट्रेट है और ये बना रहा है प्रोडक्ट। अब आपसे पूछा जाए तो आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं बी, ये शो कर रहा है और दो लाइन प्रोडक्ट की दो लाइन बन रही है, और इन दोनों के बीच में आपसे पूछा है कि इन दोनों के बीच की सिचुएशन को क्या कहते हैं। आप बताएँगे इन दोनों के बीच की सिचुएशन को ट्रांजिशन स्टेट कहते हैं। ये क्या है? ये ट्रांजिशन स्टेट है, इसे हम लोग बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट। मतलब ए को हम लोग बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसे हम लोग बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट। क्या बोलते हैं? ट्रांजिशन स्टेट बोलते हैं। No potential energy, no activation energy, this is called transition state. हम उम्मीद करते हैं ट्रांजिशन स्टेट का नाम पाते ही आप आंसर को पकड़ लिए होंगे। और इसे बोलते हैं पोटेंशियल, इसे बोलते हैं पोटेंशियल एनर्जी, मतलब बी को बोलते हैं पोटेंशियल एनर्जी। इनको पकड़ लिया ना आपने। देखिए ट्रांजिशन किसमें दिया है? ट्रांजिशन स्टेट, अच्छा इसमें दिया है। पोटेंशियल एनर्जी इसमें दिया है, बहुत सही।
एक्टिवेशन एनर्जी विदाउट एंजाइम। और सी क्या बताता है? सी बताता है एक्टिवेशन एनर्जी। क्या बताता है? एक्टिवेशन एनर्जी। और डी बताता है एक्टिवेशन एनर्जी विद एंजाइम। और ये डी एंजाइम के बारे में बात करता है। इस तरह से आपका आंसर बी हो जाएगा। थोड़ा सा आप दिमाग लगाते तो आपको तुरंत पकड़ में आता कि ये ट्रांजिशन स्टेट को बता रहा है और चीजें आपकी क्लियर हो जाती। बैरियर एनर्जी, जी क्लियर। ऐसे भी क्वेश्चन हैं, क्लियर। उम्मीद करता हूं। ओके अर्जुन सिंह जी, क्वेश्चन ऐसे ही होंगे, इस बार आप ऐसे क्वेश्चन से ही जाएंगे। क्लियर सभी को? एक बार थंब अप करके इशारा करिएगा। क्लियर टू ऑल और not? जी बिंदुसार जी, अभिषेक गिरी जी, शिव प्रसाद जी, सृष्टि उपाध्याय जी, मधु यादव जी, नीता पांडे जी। और एग्जामिनेशन में डिक्टो क्वेश्चन मिलेंगे, ये भी जानते रहिएगा। Next question, enzyme concern with transfer of electrons. कौन सा एंजाइम है जिससे इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है? कौन सा एंजाइम है जो इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर होने में मदद करता है? 16 नंबर क्वेश्चन। बच्चा बच्चा जानता है कि इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर होने में मदद करता है डिहाइड्रोजिनेज। और जहां पर यह डिहाइड्रोजिनेज काम करता है वहां पर एनएडी, एनएडीएच चेंज हो जाता है एनएडी प्लस में। कहां चेंज हो जाता है? जहां पर भी यह एंजाइम काम करता है, मतलब इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करने का काम कौन करता है? यही एंजाइम करता है। This is the right answer. और उम्मीद करता हूं कि आप में से सभी लोगों के, बड़े बुजुर्गों के सही आंसर आ रहे होंगे। Clear? 17 number question, which one of the following belongs to transferase group? कौन सा एंजाइम है जो ट्रांसफरेज ग्रुप को बिलोंग करता है? कौन सा एंजाइम है? हम आपको एंजाइम के सारे ग्रुप करा देंगे, डोंट वरी। 17 नंबर क्वेश्चन पर आ जाइए। कौन सा एंजाइम है जो ट्रांसफर ग्रुप को बिलोंग करता है? और आप में से कुछ लोग तो इतने अच्छे हैं, जो क्वेश्चन एक बार आपके सामने आ जाता है तो आपको लगता है ये एग्जाम में आ सकता है, तो उसको रट्टा मार देते हैं। और बायोलॉजी वाले बच्चे रट्टा ना मारे हो ही नहीं सकता। Transaminase, transaminase most most important, this is the transfer group of enzyme. Ji biology का तीन फंडा आप जानते हैं ना? बायोलॉजी का तीन फंडा होता है। टेक्स्ट बुक पढ़ना पहला फंडा, दूसरा फंडा, अपने हाथ हैंड नोट्स तैयार करना, दूसरा फंडा। तीसरा फंडा, रट्टा मारना। ये तीन फंडा बायोलॉजी के हैं। अगर इन तीनों फंडे को आप बायोलॉजी में अपना लेंगे तो बायोलॉजी के क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होंगे। बायोलॉजी के क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होंगे। जहाँ जरूरत पड़ेगी रट्टा भी मारा जाएगा। ट्रांसफेरेज एंजाइम कौन से होते हैं? All you know. और जो आपकी इंटरनेशनल यूनियन ऑफ बायोकेमिस्ट्री है, इसने कितने एंजाइम को रिकॉग्नाइज किया है? सिक्स, सिक्स एंजाइम को। पहला एंजाइम कौन सा है? ऑक्सीडो रिडक्टेज है। याद कर लेंगे भाई, इतना तो याद कर सकते हैं ना, तो याद कर लेंगे और एग्जाम में छाप कराएँगे। तो रट्टा मारते हैं, बिल्कुल बिल्कुल नहीं घबराना है जी। आइए आगे चलते हैं। Allosteric modulation is due to the inhibition action of enzyme. कह रहे हैं कि एलोस्ट्रिक ग्रुप होता है, इसका मॉड्यूलेशन होता है due to the inhibition action of enzyme. कौन से एंजाइम के एक्शन को रोकने के बाद? Inhibition action of enzyme, competitive inhibition, substrate concentration, products of reaction, enzyme concentration, non competitive inhibition. बेहतरीन क्वेश्चन। आप बताएँगे किस किसके एक्शन को, कौन से एंजाइम के एक्शन को रोक करके, तो आप बताएँगे products of reaction. Products of reaction के एक्शन को रोक करके एलोस्ट्रिक का मॉड्यूलेशन किया जा सकता है। एलोस्ट्रिक ग्रुप होता है, इसका मॉड्यूलेशन कैसे कर सकते हैं? प्रोडक्ट्स ऑफ रिएक्शन के रिएक्शन को इनहिबिट करके, इनके एक्शन को रोक करके इसका मॉड्यूलेशन किया जा सकता है। This is the right answer C. 19 number question, which one of the following pairs is wrongly matched? इसमें से कौन सा पेयर है जो रॉन्गली मैच्ड है? और उम्मीद करता हूँ कि आप में से सभी लोगों का आंसर आएगा कि कौन सा पेयर रॉन्गली मैच्ड है, गलत मैच कौन सा पेयर है। टेल मी फास्ट, कौन सा पेयर है जो गलत मैच है? जी ये क्वेश्चन देखिएगा, उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होगा। डिटर्जेंट्स में लाइपेस, एल्कोहल में नाइट्रोजिनेस, फ्रूट जूस में पेक्टिनेस, टेक्सटाइल में एमाइलेस। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी तो इससे परिचित हैं कि डिटर्जेंट में लाइपेस चलेगा, फ्रूट जूस में पेक्टिन होती है पेक्टिनेस चलेगा, टेक्सटाइल्स में स्टार्च एमाइलेस चलेगा, अल्कोहल में नाइट्रोजिनेज आएगा तो नाइट्रोजन का फिक्सेशन हो जाएगा। This is wrong. कौन सा रॉन्गली मैच्ड है? तो आप बताएँगे अल्कोहल में नाइट्रोजिनेज नहीं होगा।
एल्कोहल में नाइट्रोजिनेज नहीं होगा। अगर ये नाइट्रोजिनेज आएगा तो ये क्या हो जाएगा? रॉन्ग हो जाएगा, इसलिए इसका नाइट्रोजिनेज आंसर रॉन्ग है। Modern detergents contain enzyme preparation of, किसके प्रिपरेशन के लिए इसमें एंजाइम्स होते हैं? किसके प्रिपरेशन के लिए इसमें एंजाइम्स होते हैं? Modern detergent contains enzyme preparations of thermoacidophiles, thermophiles, acidophiles, no, alkaliphiles is the right answer. इसमें एंजाइम मिलाए जाते हैं, उसको एल्कलाइन बनाने के लिए डिटर्जेंट में एंजाइम को मिलाया जाता है, किसके लिए? एल्कलीफाइल्स के लिए। इसका सही आंसर हो जाएगा डी। और जो क्वेश्चन आपसे निकल रहे हैं, हम उम्मीद करते हैं कि ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले फ्यूचर में गलत नहीं होंगे। Signalling between cells usually results in the activation of protein. Signalling, signalling between the cells, कह रहे हैं दो सेल्स के बीच में जो सिग्नलिंग होती है, signalling between the cells usually results in the activation of protein is done by, आप बताएँगे एडीपी जब एटीपी में चेंज होता है तो ये घटना देखने को मिलती है, जब एटीपी एडीपी में चेंज होता है तो ये घटना देखने को मिलती है। तो आप सभी लोग कह सकते हैं ये घटना करने वाला एंजाइम कौन है, सिग्नलिंग करने वाला कौन है? Kinase is the right answer, kinase is the right answer. Clear जी? तो ये काम करने वाला कौन है? ये काम करने वाला आपका काइनेज है। विच विथ रेफरेंस, देखिएगा थोड़ा सा पढ़िएगा, अच्छा क्वेश्चन है, पढ़िएगा एक बार। With reference to enzyme turnover number means, कह रहे हैं एंजाइम के टर्न ओवर नंबर का मतलब क्या होता है? आप सभी लोग टर्न ओवर नंबर पढ़े हैं। The number of substrate molecules that a molecule of an enzyme converts into products per hour. The number of substrate molecules that a molecule of an enzyme converts into product per second. The number of substrate molecules that a molecule of an enzyme convert into products per minute. The number of substrate molecules that a molecule of an enzyme converts into products per day. तो आप बताएँगे सर पर डे तो नहीं है, पर आवर भी नहीं है। अब आपको डिसाइड करना है पर सेकंड है या पर मिनट। जब हमने पढ़ाया था तो वहाँ पर बताया था। प्रेमलता सिंह जी संभालिएगा।
जी बताइएगा कौन सा सही हो सकता है? पर मिनट आपने पढ़ा था या पर सेकंड पढ़ा था? फटाफट बताइएगा, आप लोगों ने क्या पढ़ा था, पर मिनट या पर सेकंड? जी, और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों ने पढ़ा था पर minute. C is the right answer, C is the right answer. आप लोग अपने क्वेश्चन देखिएगा पर मिनट। उपासना चौहान जी, जी बिल्कुल clear. Next question 23, enterokinase convert, most important. Enterokinase enzyme आपने सुना होगा, इंटेरोकाइनेज किसको कन्वर्ट करता है? इंटेरोकाइनेज एक एंजाइम होता है जो इनएक्टिव एंजाइम को एक्टिव बनाता है, इनएक्टिव को एक्टिव बनाता है। इनएक्टिव को क्या करता है? इनएक्टिव एंजाइम को एक्टिव बनाता है। कहां निकलता है? पैंक्रियाटिक जूस में निकलता है। ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में बदलता है। क्या करता है? ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में बदलता है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। और पेप्सिन को, पेप्सिनोजन को पेप्सिन में कौन बदलता है? ये बदलता है एचसीएल। आपसे पूछा जाए कभी कि पेप्सिनोजन को पेप्सिन में कौन बदलता है, आपका आंसर आएगा एचसीएल। ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कौन बदलता है, आपका आंसर आएगा इंट्रोकाइनेस। इंट्रोकाइनेस क्या करता है? ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में बदलता है। क्लियर? तो उम्मीद करते हैं कि आपका answer correct. Next question, the effectiveness of an enzyme is affected by, जो इफेक्टिवनेस एंजाइम का होता है वो अफेक्टेड लीस्ट बाय, सबसे कम। The effectiveness of an enzyme is affected least by, सबसे कम किससे अफेक्ट होता है? सबसे कम पूछा है, टेम्परेचर से ज्यादा, कंसंट्रेशन ऑफ द सबस्ट्रेट से और ज्यादा, original activation energy of the substance से, कंसंट्रेशन ऑफ द एंजाइम से, ये भी गलत। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Origin. Original activation energy of the system से। ये अफेक्टेड सभी से होता है, टेम्परेचर से डीनेचर्ड हो जाता है, सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन से न जाने कितने लेवल का बेल बनाता है, और ओरिजिनल एक्टिवेशन एनर्जी से कम होता है, इसलिए ये सही।
The enzyme which converts glucose into ethyl alcohol, कौन सा एंजाइम है जो ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में बदलता है? बताने की कोशिश करिएगा, कौन सा एंजाइम है जो एथिल अल्कोहल को ग्लूकोज में बदलता है? उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। कौन सा एंजाइम है जो एथिल अल्कोहल को ग्लूकोज में बदलता है? डाइटे-, डाइस्टेस, माल्टेस, इन्वर्टेस या जाइमेस? आप सभी का आंसर आएगा 27 का, 25 का, सॉरी 25 का answer zymase is the right answer. और उम्मीद करते हैं कि आप सभी के बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहे होंगे। तो ये 25 क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए है और हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग अपने होमवर्क का आंसर जरूर से जरूर एग्जाम में देंगे। Which of the following enzyme digest other enzyme, इसमें से कौन सा एंजाइम है जो दूसरे एंजाइम को डाइजेस्ट करता है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, और इसका आंसर हमें आपसे कमेंट बॉक्स में चाहिए। Which of the following enzyme digest other enzymes, कौन सा एंजाइम है जो दूसरे एंजाइम को डाइजेस्ट करता है? टेल मी फास्ट, सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा कौन सा एंजाइम है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में चाहिए। और क्वेश्चन कैसे लगे आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर देंगे। और आप में से जो लोग अभी तक किसी कारणवश क्लास से नहीं जुड़ सके हैं वो सभी लोग जितने शीघ्र हो सकता है क्लास से जुड़ें और अपनी पढ़ाई की प्रक्रिया को तेजी से आगे बढ़ाएँ। कल सुबह से आपकी क्लासेस शुरू होंगी। मॉर्निंग में नौ बज के पैंतालीस मिनट पर हम सभी लोग मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, बैक्टीरिया के बारे में पढ़ेंगे। तैयार रहिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। उसके बाद ग्यारह बज के दस मिनट पर प्लांट फिजियोलॉजी के लिए तैयार रहिएगा, जिसमें कल हम लोग फोटो पीरियोडिज्म के बारे में पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना, मिलते हैं आपसे कल, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, thank you to all of you.